Hello, good evening, good evening dear students. नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय जगन्नाथ, खंबागरी। क्या हाल चाल है जी? बोलो बच्चे बोलो, क्या हाल चाल है? फटाफट जरा कनेक्ट हो जाइए, फटाफट कनेक्ट हो जाइए और कनेक्ट होकर के फिर उसके बाद है जवाब दीजिए। बच्चे एक बात जरा सुनो, हम लोग पढ़ रहे थे और जय दिव्य गुड इवनिंग जी आगे। हाँ जी बच्चे एक बात जरा सुनो, अब डाउट्स आपको बताना है, ठीक है। मैंने अभी टॉपिक का नाम नहीं दे रहा, लेकिन बच्चे एक बात जरा सुनिए, टॉपिक का नाम नहीं दे रहा। अब थोड़ा सा है अग्रेसिव होकर काम करना है, और अग्रेसिव होकर काम कीजिए जी, ठीक है। ये सीक्रेट कंसेप्ट है। हाय सर हाय, ये सीक्रेट कंसेप्ट कौन है भाई? ठीक ठीक है। तो बच्चे अब आपको है रेगुलर ढंग से बड़े अग्रेसिव होकर के पढ़ने पड़ेंगे, और मैं आपको हर वीक अब अंकित गुप्ता गुड इवनिंग जी, हर वीक आपको मैं अब टॉपिक दे रहा हूँ, वो टॉपिक की पढ़ाई करें और उसके बाद डाउट्स बताऊंगा और साथ ही साथ आप टेस्ट की तैयारी भी करें, ठीक है ना जी। सृजना शाह जी, एनुटी का ये बेटे हो गया जी। पहले सीक्रेट कंसेप्ट तुम बताओ, पहले हो गया नाम वगैरह बता दो यार, ये तो सीक्रेट कंसेप्ट सीक्रेट कर दोगे तो फिर कैसे जानूंगा मैं। अर्णव शंकर एकता भारती, हाँ जी। तो बच्चे एक बात जरा सुनिए, तो ये जरा बताइए आप लोग, मैं आपको जरा क्वेश्चन कराना शुरू करूं, डाउट्स बताना शुरू करूं, बीच बीच में हम लोग बातें करते रहेंगे। सुमन सौरभ झा गुड इवनिंग जी, क्या हाल चाल है सुमन? सुमन क्या हाल चाल है बताओ बच्चे, ठीक है। हाँ जी, ये सबसे पहले एक डाउट्स आया है सीक्रेट कंसेप्ट का, ये टेन पॉइंट फाइव बेटा टेन पॉइंट फाइव सेक्रेट कंसेप्ट है कौन यार, नाम तो बता दे। क्वेश्चन नंबर कौन सा पूछा, और वो है मिसलेनियस का क्वेश्चन नंबर थ्री, मिसलेनियस का क्वेश्चन नंबर थ्री। ये बच्चा पूछ रहा है कि सर इस सवाल का जवाब बताइए। तो कहता present value of rupees ten thousand due in two years at five percent per annum compound interest when the interest paid on yearly basis is. अरे बेटे एक बात जरा सुनो, ये दस हजार क्या है? फ्यूचर वैल्यू है। दस हजार क्या है? तो फ्यूचर वैल्यू है, ठीक है। तो आप एक काम करिए, एक तो है कि या तो आप गो बाई चॉइसेस चले जाओ, और नहीं गो बाई चॉइसेस चले जाओ, और नहीं तो है सोल्व करो। मैं दोनों बात बता देता हूँ, चलिए इधर देखिएगा जी, दोनों बात मैं बता देता हूँ। सबसे पहले है तरीका से, टेक्निक से कि काम कैसे करेंगे। बच्चे एक बात जरा देखो, business mathematics, logical reasoning and statistics, ठीक। बच्चे एक बात जरा सुनिए, ये कहता है ये हो गया द प्रेजेंट वैल्यू, ये पी पूछ रहा है, फ्यूचर वैल्यू आपको दस हज़ार रुपये दिया हुआ है, ठीक है। अच्छा, ड्यूरेशन दिया हुआ है two years, rate of interest दिया हुआ है पाँच परसेंट, तो कहता है प्रेजेंट वैल्यू बताओ। प्रेजेंट वैल्यू पी की फार्मूला क्या होता है बच्चे? पेज नंबर है टेन पॉइंट फाइव, क्वेश्चन नंबर है तीन, ठीक है। क्या होता है वो जरा देखो, सुनो बच्चे सुनो, किस चैप्टर का डाउट्स एंड टेस्ट लेंगे अभी बताता हूं बेटा, अभी बताता हूं, टॉपिक बताता हूं जी, ठीक है। रोहित पुनेथा, रोहित पुनेथा बेटा पंजाबी में लिखा है, मुझे तो समझ नहीं आ रहा, आपको बताना पड़ेगा, ऐसे मैं बोल दूंगा सत श्री अकाल, अब सही है या गलत है मुझे नहीं मालूम, ठीक है। हाँ जी, जरा एक बात जरा सुनो, A one plus I whole का पावर माइनस एन, ये फॉर्मूला है। ए के प्लेस पर आपका दस हज़ार हो गया, वन प्लस पाँच परसेंट ईयरली है तो फाइव बाई हंड्रेड, और ये टू ईयर्स है तो ईयरली है, ये भी ईयरली है बच्चे, तो एन इज इक्वल टू क्या होगा, टू इंटू ईयरली है तो एक साल में कितने कन्वर्जन पीरियड होंगे, वन, तो two into one equal to two, तो पावर हो गया माइनस टू। कैलकुलेटर से आपको काम करना है, ठीक है। तो बच्चे पाँच बाई एक सौ प्लस वन करो, five by one hundred plus one, power minus two है तो डिवाइड इक्वल टू का बटन दो बार प्रेस कर दो, ठीक है, उसके बाद इंटू दस हज़ार इक्वल टू कर दो तो मैं प्रेजेंट वैल्यू मिल जाएगा, तो मैं प्रेजेंट वैल्यू मिल जाएगा बच्चे। तो एक काम कर लीजिए आप, पहले जरा इधर देखो, इधर देखो बच्चे, इधर देखो। अब, अब जैसे है पाँच डिवाइडेड बाई एक सौ प्लस वन डिवाइड एक दो इंटू दस हज़ार, नौ हज़ार सत्तर रुपये उनतीस पैसे, नौ हज़ार सत्तर रुपये उनतीस पैसे, ये हमारा प्रेजेंट वैल्यू हो गया। तो देखिए जी नौ हज़ार सत्तर रुपये, option A is the correct answer. ये लगभग हो गया नौ हज़ार सत्तर रुपये। ठीक, दूसरा तरीका से ऐसे है, गो बाई चॉइसेस कर सकते हो। मान लो कि पहला आंसर सही है, मान लो कि फर्स्ट ऑप्शन इज करेक्ट, तो बच्चे ऐसा कर सकते हो जैसे दस नौ हज़ार सत्तर है प्लस पाँच परसेंट एक साल के बाद, फिर प्लस पाँच परसेंट दो साल के बाद, राउंड अप करोगे तो लगभग लगभग दस हज़ार होगा ना, इसलिए ऑप्शन ए ठीक है। तो ये भी तरीका है। चलिए जी, हेलो बच्चे एक बात जरा सुनो। रोहित पुनीथा कहता है sir good evening. Good evening Rohit, कैसे हैं? हाँ जी, एक बात जरा सुनिएगा जी, इस बच्चा का सवाल मैंने बता दिया, अब मैं दूसरा सवाल लेने जा रहा हूँ। अर्णव शंकर एकता भारती का 14.6 क्वेश्चन नंबर 30। एक मिनट रुकिए जी, क्वेश्चन नंबर अभी अगला क्वेश्चन लेने जा रहा हूँ। बच्चे एक बात जरा सुनिए, हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब वगैरह ये सब कुछ करते रहना, ठीक है। मैं बोलता नहीं हूँ, जो बच्चा जो जैसे आ जाए ठीक है वो करते रहियो। बट पेज नंबर कितना बोला है, फोर्टीन पॉइंट, फोर्टीन पॉइंट एकता ये हो गया thirty number question, fourteen point six question number thirty, fourteen point six question number three zero thirty. बेटे एक बात जरा सुनो, इस बच्चा का क्वेश्चन है यहाँ पर कैलकुलस में, मिसलेनियस का जो क्वेश्चन करना है आप जरा करें, लेकिन बच्चे एक बात जरा सुनिएगा जी, इस क्वेश्चन में क्या है जरा देखोगे। CA FOUNDATION के किताब से ज़्यादातर करिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। हाँ जी, CA FOUNDATION के किताब से करिए, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये थर्टी नंबर जो क्वेश्चन है इसमें क्या है, let y is equal to a होगा ऐसे लॉग ई का पावर एक्स ऐसे है, x minus two by x plus two whole का पावर है थ्री अपॉन फोर।
Three upon four. एक क्वेश्चन है बच्चे, लेकिन इस क्वेश्चन में है, जरा देखिएगा जी, मैं अभी आपको बता रहा हूं, अगर ऐसे करोगे अमन तो ये अर्नव, तो ये सवाल आपसे नहीं बनेगा। तो इसमें है थोड़ी सी आपको है बदल करके काम करनी पड़ेगी, और बदल के काम करनी पड़ेगी तो क्या बदलना होगा वो मैं आपको अभी बता रहा हूँ। CA INSTITUTE के किताब को दिखाकर, CA INSTITUTE के किताब को दिखाकर मैं आपको अभी बता रहा हूँ। बेटा ये है छपा हुआ गलत है, ये देखिएगा बिग ब्रैकेट यहाँ पर छूटा हुआ है। तो अर्नव, शंकर, एकता, भारती, आप क्या करें कि इस CA INSTITUTE वाले किताब, क्योंकि हमारी जो किताब बनी है CA INSTITUTE के पैटर्न पर ही बनी है, लेकिन जो पुराना वाला जो किताब था, इससे पहले जो किताब था उसमें यह ब्रैकेट नहीं था और ग-, आंसर दिया हुआ था। ये दूसरी बार जो किताब है ये तो इसमें ठीक किया हुआ है, ठीक है, तो इस कारण से वहां पर थोड़ी मिस्टेक हो गई। चलिए जरा इसको हम लोग करते हैं बच्चे। तो यहां पर काम करना है ऐसे काम करें बच्चे। तुषार गुप्ता हेलो जी, हेलो, काम करें अब हम लोग। जरा इधर ध्यान से देखिएगा जी, इधर ध्यान से देखिएगा जी, हेलो, इधर ध्यान से देखिएगा, ठीक है। रोहित सर क्या हो रहा है समझ नहीं आ रहा। रोहित पुणे था, हम डाउट्स क्लास लेते हैं लाइव। हम जिन बच्चों को का pen drive Google drive sell किया है, जो फेस टू फेस बच्चे हैं, उनके डाउट्स हैं और उस डाउट्स को सोल्व कर रहा हूं लाइव यूट्यूब पर, ठीक है। हाँ जी, तो बच्चे जो क्वेश्चन भेज रहे हैं उनका आंसर मैं दे रहा हूँ, ठीक। हाँ जी, अब जरा देखिएगा बच्चे, ठीक है जी, यही है पॉइंट। मैं पढ़ा नहीं रहा, पढ़ाता तो कुछ बात समझ अलग आती, लेकिन बेटा हम पढ़ा नहीं रहे, हम सिर्फ डाउट्स क्लियर कर रहे हैं। पढ़ाने का काम करते तो आपको कंसेप्ट समझ आएगी, लेकिन पढ़ाने का काम हम नहीं कर रहे, हम सिर्फ डाउट्स क्लियर कर रहे हैं, ठीक है ना जी। नवाब तुकाराम तोरणम खान, जरा इधर ध्यान देना जी, ठीक है। एक बात जरा सुनो बच्चे, यहां पर है u और ये है v, तो यहां पर y is equal to log, ठीक है, e का पावर x, और यहाँ पर फिर यहाँ शॉर्टकट नहीं लगेगा बच्चे, x minus two by x plus two whole का पावर है थ्री बाई फोर, ठीक है। अब जरा एक बात जरा सुनो, थ्री बाई फोर को यहाँ कर दो, x log e plus three by four Log x minus two by x plus two, फिर इसको ब्रेक करो तो बच्चे एक बात जरा सुनो, log e base e one होता है तो x इंटू वन हो गया, ये थ्री बाई फोर हो गया जी। ये लिखोगे log x minus two minus log x plus two, ठीक है। अच्छा जरा इधर ध्यान से देखिएगा बच्चे, तो y इज इक्वल टू क्या हो गया, x plus three by four, यहाँ पर है log x minus two minus log x plus two, ठीक है, यह हो गया जी। बेटे एक बात जरा सुनिएगा, इधर ध्यान देना जी, कृष्ण महेश्वरी बच्चे एक बात जरा सुनो, पहले ये बताने दो। अब इसको क्या करो, डिफ्रेंशिएट कर लो, अब आपका आंसर मैच कर जाएगा। जरा इधर ध्यान देना जी, ठीक है, एक बात जरा सुनिए। अब dy upon D x की बात करते हैं जी। बच्चे एक बात जरा सुनो, dy upon d x, d y upon d x, तो बच्चे dy upon d x, जरा बताओ इस x की डिफरेंशिएशन क्या होगी, सर वन होगी। अच्छा बच्चे एक बात जरा सुनो, थ्री बाई फोर है तो है, अब यहाँ पर देखोगे x minus log x minus two की डिफरेंशिएशन क्या होगी, तो one upon x minus two होगी। बच्चे इसको चेन रूल यहाँ पर लगाएंगे, x की डिफरेंशिएशन वन होती है और इस टू की डिफरेंशिएशन जीरो, इसका काम हो गया जी। अब सेकंड वाले पार्ट इसकी डिफरेंशिएशन तो one upon x plus two होगा, चेन रूल यहाँ भी लगाओ तो one upon x plus two, और x की डिफरेंशिएशन क्या होगी, वन टू का जीरो। बच्चे ये हो गया डिफरेंशिएशन। अब इसको सिंप्लीफाई करिएगा जी, ठीक है जी, तो one plus three by four ये हो गया one by x minus two minus one by x plus two, ये हो गया जी। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो बेटा, आंसर मैच कर जाएगा। One plus three upon four LCM लोगे तो x minus two into x plus two, यहाँ पर x प्लस टू हो जाएगा, ये फिर माइनस करोगे तो ये हो गया माइनस एक्स माइनस टू, ठीक है। ऐसे one plus three by four बच्चे x plus two minus x minus minus plus two, a minus b into a plus b, तो x square minus two square. इतना ढंग से नहीं लिखना, इसको शॉर्ट में लिख लेना बच्चे। One plus three by four हो गया, टू प्लस टू ये हो गया four, divided by x square minus four हो गया, फोर से फोर कैंसिल हो गया जी। जरा इधर ध्यान देना जी, बच्चे एक बात जरा बताओ, तो one plus three upon x square minus four, LCM ले लीजिए तो एक्स स्क्वायर माइनस फोर यह यहाँ पर आ जाएगा, तो minus four plus three is equal to x square minus one by x square minus four, और ये हो गया आपका आंसर। ठीक है जी बच्चे, अर्नव, अर्नव गोस्वामी जी, ये आपका आंसर हो गया, option B is the correct answer, option B is the correct answer. अब इसी को समय बचाने के लिए आप यही है कि कम लिख सकते हैं, और कम लिखेंगे तो आपका फायदा हो जाएगा। चलिए जरा एक बात जरा सुनिएगा, इधर ध्यान से सुनिएगा जी, ठीक है, इधर ध्यान दे देना बच्चे, इधर ध्यान दे देना, ठीक, इधर ध्यान दे देना, ध्यान दे दो भैया, ध्यान दे दो। ये थर्टी बता दिया, ठीक है। अच्छा जी, सेक्रेट कंसेप्ट संतोष महतो है नेपाल से, बेशरम बच्चा, ठीक है। तुषार गुप्ता है, नमस्कार जी। सिरजना, ठीक है जी, गुड इवनिंग। और ए है राघव सिंघल का थर्टीन पॉइंट वन क्वेश्चन नंबर एक में A is a subset of B and vice versa, so set A proper subset कैसे हुआ? बेटा मैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पॉइंट वन देख रहा हूं जी, जरा इधर ध्यान से देखिएगा जी, थर्टीन पॉइंट वन, ठीक है, थर्टीन पॉइंट वन पेज नंबर है थर्टीन पॉइंट वन, क्वेश्चन नंबर है एक। देखो बेटे एक बात जरा सुनो, following set notation represent A is a subset of B, ठीक है, X belong, X does not belongs to A, A is super subset of B, यहां पर ऐसे लिखा हुआ है। लेकिन ये क्या करना है कि ये क्वेश्चन में क्या कहता है, जरा सुन लो बच्चे, एक बात जरा सुनो, इसको ध्यान से देखना, इसका मतलब क्या होता है। तो A is a proper subset of B, इसका मतलब ये होता है, ठीक है, X is, X does not belong to A, चाहे X A का मेंबर नहीं है, इसका मतलब क्या होता है, X is an element, X is not an element of A, ठीक है, X is a proper subset of B, X is not an element of B। बेटा B ऑप्शन तो नहीं होगा, X is not an element of A, इसका मतलब ये तो ठीक हुआ। अब A B, A contains B, बेटा एक बात जरा सुनो, A कंटेंस B, इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है, A कंटेंस B। देखो बेटे एक बात जरा सुनो, ठीक, एक बात जरा सुनो, ए बी इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब हुआ कि B is a subset of A. इसको उल्टा उल्टा करोगे, B is a subset of A, इसी को उल्टा करोगे तो ए, ए कंटेंस बी, बी का सारा मेंबर ए में मौजूद है, इसका मतलब हुआ तो ए कंटेंस बी, ये ठीक है। अच्छा, zero singleton set with only one element zero, A एक सेट का नाम है, एक ही मेंबर है इसलिए इसका नाम है सिंगलटन सेट, तो बेटा ए भी ठीक है आपका। और कहता है A not subset of B, A is not content in B, subset of B का मतलब A does not content in B, तो इसका मतलब है यह भी ठीक है, इसलिए ऑप्शन ए ठीक है बेटा, बी ठीक नहीं होगा। बी में यहाँ पर गलती हो गया तो बी नहीं हो सकता। तो क्या पीछे आंसर ए नहीं है, वन नहीं है? चेक करता हूँ बच्चे, चेक करता हूँ। सेट, अ, क्वेश्चन टाइप वन का क्वेश्चन नंबर वन, वन का A, type one question number A ठीक तो है, एकदम ठीक है। तो बेटे option A is correct answer, option A is the correct answer. Raghav Singhal तेरे सवाल का जवाब दे दिया। लॉग का सुमन सौरभ सर, लॉग का क्वेश्चन नंबर 42। बेटे सुमन एक बार हमेशा याद करना, पेज नंबर और क्वेश्चन नंबर बोलना, फिर मैं बता दूंगा। बता रहा हूं वैसे। लॉग का क्वेश्चन नंबर 42 सुमन ने सवाल किया, सुमन सौरभ, बच्चे सुमन भी है और सौरभ भी है। पेज नंबर है, अ, 3.3, क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 पर आ जाओ बच्चे, क्वेश्चन नंबर 42 पर आ जाइए। जरा इधर ध्यान से देखिएगा जी बच्चे, यह दिया हुआ है और A square plus four B square is equal to twelve A B, ये दिया हुआ है। अच्छा एक बात जरा सुनो, log A plus two B equal to क्या होगा, यही है क्वेश्चन। अब सुमन जरा एक बात सुनो, एक बात जरा सुनो सुमन, एक बात सुनो बच्चे, यहाँ क्वेश्चन में तो A square four B square ऐसे दिया हुआ है, लेकिन यहाँ तो स्क्वायर नहीं है, तो अब हमें सोचना पड़ेगा कि स्क्वायर लाऊं कैसे।
तो जरा एक बात बताओ, यहाँ पर दो होगा तभी ना स्क्वायर आएगा, तो इस टू का मतलब क्या होता है, पावर जो होता है हमेशा मल्टीपल में भी हो सकता है। लॉग इत, इतना का इतना का पावर टू का मतलब टू पहले, लेकिन क्वेश्चन में टू तो दिया हुआ नहीं है, टू आपने अपने फायदा के लिए लिख दिया, तो इस टू को हटाना पड़ेगा, तो टू से डिवाइड कर दिए। अब बताइए, यह वन बाई टू को जैसे है वैसे रहने दीजिए। यह टू क्या है सौरभ, तो टू पावर है, किसका पावर है, तो ए प्लस टू बी का पावर है, तो log of A plus two B, power दो है तो दो, ठीक है, इतना हो गया। अब बच्चे अब इसी को ब्रेक कर दो, तो one by two log of इसका होल स्क्वायर कर दो, तो A square plus two B का whole square four B square plus two A B के जगह पर टू बी, ऐसे लिख देंगे। अच्छा बच्चे एक बात जरा सुनिए, one by two log A square plus four B square के जगह पर क्या लिखोगे, ट्वेल्व ए बी, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो ट्वेल्व ए बी हो गया, plus two into two four A B. अब जरा देखोगे क्या लिखोगे, one by two log of बारह प्लस चार sixteen A B, sixteen A B हो गया। बट सिक्सटीन ए बी बच्चे ऑप्शन में नहीं है, तो इसी को मैं कैसे लिख सकता हूँ सुमन, कैसे लिख सकता हूँ, ऐसे लिख सकता हूँ, यह वन बाई टू जहाँ है वहाँ है, ठीक है, ये सिक्सटीन ए बी, तो सिक्सटीन ए बी तीनों के बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, तो लिखोगे log sixteen plus log A plus log B, ऐसे लिख देंगे। अब जरा एक बात बताओ, इस सिक्सटीन को क्या लिखोगे, तो सिक्सटीन को लिखोगे टू का पावर फोर। अब फोर को क्या करो, लेफ्ट हैंड साइड में लिख दो, तो वन बाई टू ये हो गया four log two plus log A plus log B. अब देखिए मैच करिए, आपका आंसर मैच हो जाएगा, ठीक है। सुमन सौरभ झा, जरा ये सवाल मैंने आपको बता दिया, ठीक है, ठीक है, हाँ जी, एक बात जरा सुनोगे, ठीक है बच्चे, हाँ जी, बच्चे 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 बच्चे, अब जरा बता रहा हूँ बच्चे, बता रहा हूँ बच्चे, बता रहा हूँ बच्चे, बता रहा हूँ। नवाब तुर्रम खान, ठीक है, ठीक है, नवाब तुर्रम खान, हमें आपको क्लास नहीं करा रहा, ठीक है, इसलिए, इसलिए आपको समझ नहीं आएगा। अगर इससे रिलेटेड CA FOUNDATION से रिलेटेड अगर कोई डाउट्स है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक, अदरवाइज आप इस अभी बैठने से कोई फ़ायदा नहीं है। तो जितना मुझे बोलना था मैंने बोल दिया। ग्रॉस प्रॉफिट का फॉर्मूला बता दो बेटा, ग्रॉस प्रॉफिट अकाउंट्स मैं नहीं बता रहा, ठीक है, हाँ जी। अब जरा देखोगे ठीक है, अकाउंट्स में नहीं बता रहा बच्चे, ठीक है। एक कुमार कुणाल चौनालकर, बच्चे एक बाजरा सुनो, स्टैटिस्टिक्स तुम्हारा 40 मार्क्स हो गया, लॉजिकल रीजनिंग तुम्हारा 20 मार्क्स का हो गया, ठीक है, 60 मार्क्स हो गया। मैथ में टाइम वैल्यू ऑफ मनी तुम्हारा करीब 10 मार्क्स का हो गया, 70 मार्क्स हो गया। रेशियो का 1 मार्क्स मान लो, 71 मार्क्स, लॉ का 2 मार्क्स मान लो, ठीक है, तो इक्वेशन का 3 मार्क्स, करीब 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 70-80 मार्क्स का क्वेश्चन तो आप करके जा रहे हैं। बट पढ़ना चाहिए पूरा, पास तो कर ही सकते हैं, बट इतना अगर ठीक हो तो ठीक है। तो कुणाल, कुणाल कुमार जी आपका सवाल का जवाब बत-, बता दिए जी, हो गया जी। रक्षा करी बेटे, रक्षा करीम का क्वेश्चन है 1.43, क्वेश्चन नंबर 95 बता रहा हूँ। रक्षा करी का क्वेश्चन है 1.43, पेज नंबर है 1.43, क्वेश्चन नंबर 95, 95 बता रहा हूँ बेटे, 95 बता रहा हूँ, 95 नंबर क्वेश्चन है रक्षा करी का। रक्षा करी बेटे एक बात जरा सुनो, इसकी TRICKS मैंने आपको बताया हुआ है और यह क्वेश्चन मेरे किताब में भी है, ठीक है। आप हमारे TRICKS से पढ़ें, डिटेल में पढ़ें। डिटेल में पढ़ेंगे तो थोड़ा ज़्यादा लिखना पड़ेगा, लेकिन अगर TRICKS से करेंगे तो थोड़ा काम जल्दी हो जाएगा। I C A I book page number है 1.43, क्वेश्चन नंबर है 95। बच्चे 4.8 पावर है एक्स, यहाँ पर 0.48 पावर है वाई। 1000 को हम 10 का पावर 3 लिख सकते हैं, 1000 को 10 का पावर 3 लिख सकते हैं। रक्षा करी बेटा एक बात जरा सुनो, इस बेस को अगर इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो इसके इक्वल आएगा, आएगा ना। तो it can be written as, ये आपका, ये याद रखिएगा मैं TRICKS लिख रहा हूं, मैं डिटेल में नहीं बता रहा, याद रखिएगा डिटेल में नहीं बता रहा, आपको जो लेक्चर भेजा हुआ है उसमें ये TRICKS है और वही TRICKS मैं बता रहा हूं, ठीक। इससे क्या होगा कि इस TRICKS से यही होगा करीब करीब 70 से 80% टाइम बच जाता है, यही फायदा है, ठीक है। तो इस TRICKS को मैं बता रहा हूं। तो बच्चे इससे इसको मल्टीप्लाई करोगे तो 4.8 can be written as 0.48 into base 10।
हो गया, ये आपका रिलेशनशिप दूसरा हो गया। अब जरा बताइए इसकी पावर क्या है, वन है, इसकी पावर क्या है, वन है, यहाँ पर पावर क्या है, वन है। अब जरा बताइए इस यहाँ पर पहले इसका पावर देखेंगे, उसके बाद इसमें पावर देखेंगे, तो इसका पावर क्या है, तो वन है। तो बताइए 4.8 का पावर क्या है, एक्स है, इक्वल टू का साइन है तो इक्वल टू का साइन, पॉइंट फोर एट है तो इसकी पावर क्या है, वन है, तो पॉइंट फोर एट यहाँ है तो इसकी पावर क्या है, वाई है। मल्टीप्लाई के प्लेस पर आपको प्लस की साइन देना है। टेन का पावर क्या है, वन है, तो यहाँ टेन का पावर क्या है, थ्री है। इस तरह से लिखने की टेक्निक बताया था और बताया था इस तरीका से लिखेंगे तो आपका करीब करीब 80% टाइम आपका बचेगा, 20% टाइम में, मतलब यहाँ से यहाँ तक सपोज करके जो काम करते हो सारा टाइम बच गया। अब जरा देखोगे हमें बताना है one by x minus one by y, तो बच्चे वन अपॉन वाई को लेफ्ट साइड में भेज दो, तो one upon x minus one upon y is equal to one upon three, और ये हो गया आपका आंसर। तो देखिए one upon three is, is in option C, तो ऑप्शन सी आपका आंसर हो गया। ठीक है, ऑप्शन सी आपका आंसर हो गया जी। अच्छा बच्चे एक बात जरा सुनो, ठीक है, इधर ध्यान से देखिएगा बच्चे, ठीक है। प्रियांशु शर्मा जी मैं ठीक हूँ, आप कैसे हो? बच्चे एक बात जरा सुनोगे, सिट बॉय क्या शो कर रहा है भाई, ये तो रवि कुमार, ठीक है, हाँ जी। तनु बगाड़िया का क्वेश्चन है one point C, question number 22 and 27, one point C, one exercise one C का क्वेश्चन है। अब बेटे पेज नंबर बोला करो तनु बगाड़िया, आप जरा है पेज नंबर बोला कीजिए, नहीं तो एक्सरसाइज ढूंढने में टाइम ज़्यादा लग जाता है, ठीक है। हाँ तो मैं आपको बताता हूँ, हाँ जी क्वेश्चन नंबर है 22 एंड 27। ये क्वेश्चन नंबर 22 है बच्चे, क्वेश्चन नंबर 22, जरा इधर देखिएगा जी, क्वेश्चन नंबर 22, ठीक है। हाँ जी बच्चे एक बात जरा सुनोगे, question number 22 I C A I book, page number है 1.22। जरा देखिएगा जी, x का पावर n है, यहाँ पावर है n minus one by n, और होल का पावर है one by n plus one, ये पावर है बेटे, इसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। अब आप जरा देखिएगा जी, इसमें ज़्यादा कुछ हाई फाई नहीं है, एक्स का पावर एन, ठीक है। अब इसके अपॉन में वन है तो इसकी एलसीएम लोगे तो एन, तो n into n, n square minus one, इस पूरे का पावर है one upon n plus one. अब बच्चे एक बात जरा सुनोगे, एक्स का पावर एन हो गया, इस पावर से इस पावर को मल्टीप्लाई कर दो तो क्या हो जाएगा, into n square minus one by n, ये सभी पावर मल्टीप्लाई हो जाएगा one by n plus one, ये सारा पावर मल्टीप्लाई हो गया। अब जरा देखिएगा जी, यह एन से एन कैंसिल हो गया, अब x का पावर क्या होगा, एन स्क्वायर वन को वन स्क्वायर लिख सकते हैं, लिख सकते हैं, तो a square minus b s square, तो n plus one into n minus one divided by n plus one, ठीक है। अब जरा देखो ये दोनों कैंसिल हो गया, तो x का पावर क्या बचा, एन माइनस वन, और ये हो गया आपका आंसर, यह हो गया जी आपका आंसर। तो option C is the correct answer, option C is the correct answer. Tanu तुम्हारे सवाल का एक सवाल का जवाब बता दिया। अब है तुम्हारा क्वेश्चन नंबर 27। तनु बेटे 27 नंबर क्वेश्चन मैंने आपको बड़ी स्पेशल TRICKS बना करके बताया है और बड़े अच्छे से बता कर बना कर बताया है, आपको ये कर लेना चाहिए। जरा देखिएगा जी क्वेश्चन नंबर 27, क्वेश्चन नंबर 27, पेज नंबर है 1.22, ICAI बुक, ठीक है बच्चे। X is equal to two का पावर क्या है, थ्री का power one by three, three का power one by three plus three का power minus one by three, यही दिया हुआ है, ठीक है। अब जरा तनु बताओ, हमारे लेक्चर को पहले पूरा देख लो, फिर उसके बाद है CA INSTITUTE का किताब करो चाहे मेरा किताब करो, ठीक है। जरा इधर ध्यान दे देना बच्चे, ठीक है, ठीक है, हाँ जी। फिर उसके बाद मेरा क्लास करो चाहे, ठीक है, हाँ जी, मतलब मेरी वाली बुक का क्वेश्चन करो चाहे CA INSTITUTE का करो, पहले लेक्चर मेरी पूरा कर लो, बहुत कुछ आपका सोल्व हो जाएगा, है ना जी, बहुत कुछ सोल्व हो जाएगा। बच्चे एक बात जरा सुनो, मैंने TRICKS बताया था इस पर, जरा याद करिए बच्चे। यहाँ पर वन अपॉन थ्री है, थ्री है, तो बोला था ना कि x का पावर थ्री लिखेंगे। फिर क्या बोला था, यह बोला था बच्चे कि ये जो पावर है x का पावर, इस पावर में से टू माइनस करेंगे तो यहाँ पावर वन हो जाएगा, पावर वन हो जाएगा, तो x का पावर थ्री, x का पावर वन हो गया। क्लियर। अब दूसरा बात है, लेफ्ट हैंड साइड लिखने का तरीका बताया था कि यह जो पावर है इसके बाद वाले का मल्टीपल होगा, ये बात बताया था। इस वन में से फिर टू माइनस करोगे निगेटिव आएगा तो थर्ड थर्ड टर्म, टर्म हमारा नहीं होगा, ये मैंने बताया था। अब जरा एक बात सुनिए, बच्चे यहाँ पर पॉजिटिव है तो यहाँ पर प्लस, इसके अगला वाला माइनस, इसके बाद वाला प्लस होता है। अब इतना इक्वल टू क्या लिखेंगे, तो दिस और वन बाई थ्री और वन बाई थ्री ये लिखा था। ये थ्री है, बेस जो भी है वही लिखेंगे थ्री। अगर फोर होता तो फोर प्लस वन, फोर और वन बाई फोर लिखते, फाइव होता तो फाइव वन बाई फाइव लिखते। यहाँ प्लस है तो यहाँ प्लस पड़ेगा, लेकिन अगर ये ऑड है तो बताया था अगर यह ऑड है, अगर यहाँ माइनस है तो फिर यहाँ माइनस पड़ेगा, बाकी सभी जगह प्लस पड़ेगा, ये बात बताया है। और इस तरीका से यही है कि जो क्वेश्चन है तीन मिनट चार मिनट में होने वाला है, वह क्वेश्चन का आंसर आप एक सेकंड दो सेकंड में दे देते हैं। ये बात बताया था बेटे, नहीं तो आप पूरे तरीके से करो, दो तीन मिनट समय लगेगा, आंसर आएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, दोनों साइड में पावर थ्री देने पड़ेंगे, फिर उसके बाद फार्मूला लगाओगे, आंसर आएगा। बच्चे एक बात जरा सुनिए, तो ये हो जाएगा x cube minus three x is equal to three into three nine plus one ten by three, cross multiplication करो, three into this minus nine x is equal to ten. और बेटा यहाँ से यहाँ तक लिखने की भी जरूरत नहीं है, इस तरह से ट्रिक्स मैंने आपको बताया हुआ है और उसको आप करेंगे तो आपका बहुत जल्दी से आंसर हो जाएगा। ठीक है, हाँ जी, आपका आंसर जल्दी से जल्दी हो जाएगा। ठीक, हाँ जी बच्चे एक बात जरा सुनो, हो गया। एक सवाल है बच्चे, एक मिनट रुको बच्चे रुको, ठीक है, रुको बच्चे रुको, बताता हूँ बच्चे बताता हूँ। ठीक, ठीक है, ठीक है। अच्छा बच्चे एक बार राघव सिंघल का फिर क्वेश्चन है, thirteen point four page question number forty nine, thirteen point four page question number forty nine, thirteen point four page बच्चे, thirteen point four page question number है फोर्टी नाइन, ये वाला है क्वेश्चन। ये बच्चे क्वेश्चन नंबर है फोर्टी नाइन, ये है क्वेश्चन किसका है, तो यह क्वेश्चन है राघव सिंघल का। बच्चे राघव देखिए, subset satisfying this greater than ten, question number forty nine, page number है थर्टीन पॉइंट फोर, यहाँ पर ई दिया हुआ है और कंडीशन दिया हुआ five plus x greater than ten. ठीक है, यहाँ पर सबसेट ऑफ ई इस कंडीशन को सेटिस्फाई करे।
तो जरा एक बात बताओ, अब यहाँ पर ई की वैल्यू है वन रखो, यहाँ पर फाइव प्लस वन, ये पहला वाला वैल्यू रखो, five plus one greater than ten होगा, नहीं होगा, फाइव छोड़ दो, ठीक है। इस मान लेते हैं कि बी है, ए है, तो ए इक्वल टू क्या होगा, ये वन रखूंगा तो five plus one greater than ten गलत है, वन छूट जाएगा, टू रखो तो five plus two greater than ten, ये भी छूट जाएगा, three, five plus three greater than ten false है, फोर लिखो five plus four greater than ten false है, फाइव रखो five plus five greater than ten, ये भी फॉल्स है। तो बेटा सिक्स पर आ जाओ, सिक्स से five plus six greater than ten ठीक है, तो सिक्स ले लेंगे। अब सेवन लिखो, five plus seven greater than ten, seven ठीक है, एट ले लो, five plus eight greater than ten ठीक है, यहाँ पर नाइन ले लो, nine plus five greater than ten, ये भी ठीक है, इसके आगे नहीं है, तो ये हमारा आंसर हो गया six seven eight nine, six seven eight nine is in option B, therefore option B is the correct answer, therefore option B is the correct answer. ठीक है जी, हो गया, ठीक है। एक बात जरा सुनो, इधर देखो बेटा, इधर देखो, ये सब फालतू वाली बातें हैं, मत किया करो, सवाल पूछो, मेरा काम है सवाल बता देना, ठीक है जी। सुमन, हाँ जी, अर्णव, अर्णव का सवाल है 14.7 पेज, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 41, 42, 43, 44, यार एक तरफ से सारे सवाल कर दिया। जरा इधर ध्यान से देखिएगा जी, फोर्टीन पॉइंट, फोर्टीन पॉइंट कौन सा सेवन है, fourteen point seven, fourteen point seven, question number इकतालीस, बयालीस, तैतालीस, चौवालीस, इकतालीस, बयालीस, चौवालीस। अरे बेटा एक बात बताओ, ये सवाल करना है तो इसकी आंसर आप बताइए ना। Then y into y one ये पूछ रहा है, वाई वन का मतलब क्या होता है वो आपको पता होना चाहिए। अब जरा एक बात जरा सुनिएगा जी, हेलो, इधर ध्यान दे देना बच्चे, page number I C A I book, page number है 14.7। सभी का सवाल बनाकर बताऊंगा जाऊंगा जी, परेशान मत हो, ठीक है बच्चे, परेशान मत हो, परेशान मत हो, मैं हर सवाल का जवाब दूंगा, ठीक है, बस CA FOUNDATION से रिलेटेड होना चाहिए। अच्छा एक मिनट शांत रहिए जी।
इसको डिफ्रेंशिएट करोगे जिसको हम वाई वन कहते हैं, d y upon d x बोलते हैं। बेटा रूट वाला फार्मूला का चेन रूल जरा याद करो, मैंने जो बताया है, तो वन बाई टू लिखेंगे और इसको उठाकर सीधे यहाँ पर डाल देंगे, तो x square plus m square हो गया। अब उसके बाद है इस रूट के भीतर का नंबर, इसका डिफ्रेंशिएट करके मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन होगा टू एक्स और एम कांस्टेंट है जिसकी डिफ्रेंशिएशन होगी जीरो। बेटा ये टू से टू कैंसिल हो गया, तो हमारे पास आया x upon root over x square plus m square, ये हमारा वैल्यू आ गया। बट हमें सिर्फ वाई वन नहीं निकालना है, we have to find the value of y into y one, ये हमें निकालना है। तो वाई वन क्या है बेटा, वाई क्या है, तो y is equal to root over x square plus m square, और वाई वन क्या है, तो x upon root over x square plus m square, दोनों कैंसिल हो गया, तो आंसर आ गया एक्स। तो बच्चे option B is the correct answer, option B is the correct answer. मैंने तेरे सवाल का जवाब बता दिया बच्चे, ठीक है। हाँ जी बच्चे, मैंने तेरे सवाल का जवाब बता दिया। अब क्वेश्चन नंबर है बेटा 42 नंबर क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, उसको जरा देखिएगा। Question number 42, 42 I C A I book, page number है 14.7। बच्चे y is equal to, very important question, ये क्वेश्चन पेपर में आ चुका है। अब d y by d x की वैल्यू निकालो, तो बच्चे d y upon d x, e पे पावर एक्स की डिफ्रेंसिएशन यही होता है, एक्सपोनेंशियल का डिफ्रेंसिएशन यही हो गया। चेन रूल लगाइए, इसके पावर को डिफ्रेंशिएट करोगे तो माइनस वन आएगा, तो इट विल बिकम ई पे पावर एक्स माइनस ई का पावर माइनस एक्स। लेकिन बच्चे एक बात जरा सुनिए, क्वेश्चन नंबर 42 में यहाँ पर ऐसे बोलता है, ठीक है, ऐसे बोलता है बच्चे, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक काम कर लेते हैं, काम कर लेते हैं d y upon d x. But मैं आपको जो बता रहा हूँ वो दूसरे ढंग से बता रहा हूँ। इसमें अगर आपको करना ही है तो d y by d x के प्लेस पर यह रखो, वाई के प्लेस पर यह रखो, फिर माइनस फोर करो, सिंप्लीफाई करो, आंसर आएगा। बट पेपर में इस तरह के अलावा और भी तरह से क्वेश्चन आया है, हम उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये आया है तो बच्चे एक बात जरा सुनो, it can be written as, इसको मैं ई पे पावर एक्स माइनस ई पे power minus x whole square लिख सकते हैं, लिख सकते हैं भाई, ये स्क्वायर रूट हटा दोगे तो टू हट जाएगा। अब जरा एक बात बताओ, एक फार्मूला और है कि a minus b whole square is equal to a plus b whole square minus minus four a b.
ये फार्मूला है बच्चे, ये फार्मूला है। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं कि देखो यहाँ माइनस है लेकिन क्वेश्चन में प्लस है। यहाँ पर देखिएगा जी, यहाँ पर माइनस है लेकिन क्वेश्चन में प्लस है। अभी प्लस है तो प्लस कैसे लाऊंगा, तो जरा देखिएगा माइनस है तो इसी को मैं लिखूंगा e raise to the power x plus e raise to the power minus x का whole square minus four a के प्लेस पर ई का पावर एक्स, बी के प्लेस पर माइनस। यह हो गया जी। अब इसको सिंप्लीफाई कर दो बच्चे, इतना इक्वल टू क्या है, what is this, this is equal to nothing but y. तो क्या लिखोगे, d y upon d x. इतना ही के लिए बच्चे क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सिर्फ इतना ही पॉइंट के लिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अच्छा बच्चे एक बात जरा सुनो, it is equal to y तो वाई स्क्वायर, बच्चे फोर है तो फोर, ई का पावर एक्स है, इसको नीचे भेजोगे तो वन, ई का पावर प्लस ए हो गया एक, कैंसिल, तो आंसर क्या आया, d y upon d x equal to square root of y square minus four. अब इसको लेफ्ट हैंड साइड में भेज दो तो क्या लिखोगे, d y upon d x minus root over y square minus four, यह इक्वल टू हो गया जीरो, यह हो गया जी। तो यह क्वेश्चन तुम्हारा फोर्टी टू भी बता ही दिया जी, ठीक है। अब है फोर्टी टू बता दिया, इस सीक्रेट कंसेप्ट का एक सवाल देखने दो जी पहले। Four point four five question number पाँच, four point four five question number पाँच है, four point four five question number है पाँच। अरे यार सीक्रेट कंसेप्ट बेटे एक बात ज़रा बताओ, ये सवाल मैंने बहुत बार बताया और आप डाउट्स क्लास में आते नहीं हो तो दिक्कत हो जाती है, ठीक है। हाँ जी बच्चे एक मिनट सुनिए, एक मिनट सुनिए, जॉनसन वाला क्वेश्चन है, मैं हिंट्स दे देता हूँ, काम आपको करना पड़ेगा, मैं पूरा नहीं करूँगा। अगर पूरा इसकी सॉल्यूशन देखनी है तो टाइम वैल्यू ऑफ मनी का जो चैप्टर का डाउट्स क्लास लिया हुआ है उस वीडियो को देखिए, आपको इसकी सॉल्यूशन पूरा मिल जाएगा। मैं बता रहा हूँ, जरा देखिएगा जी। पेज नंबर है four point four five, page number है I C A I book, page number four point four five, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है पाँच। बेटा ये जॉनसन है, जॉनसन को तीन बेटा है, इसके पास एक लाख रुपया है और वो चाहता है कि मैं अपने तीनों बेटा के नाम पर जमा कर दूं। एक का नाम है टॉम, दूसरा का नाम है डिक, तीसरा का नाम है हैरी। तीनों के पैसा को एक आता है ऐसे। मतलब यह है कि टॉम प्लस डिक प्लस हैरी, इस तीनों पैसा को जोड़िएगा प्रेजेंट वैल्यू, तो इसकी जोड़ेंगे तो क्या आएगा, एक लाख रुपए होगा। लेकिन ये नाइन इयर्स का है बच्चे, ये नाइन इयर्स का है, यह ट्वेल्व इयर्स का है और यह तुम्हारा फिफ्टीन इयर्स का है, ये फिफ्टीन इयर्स का है, ये तीनों का तीनों इस तरह से है। अब जरा मुझे एक छोटी सी बात बताइए, कहता है क्वेश्चन कि जब ये पच्चीस साल का होगा और यह जब पच्चीस साल का होगा और यह जब पच्चीस साल का होगा तो तीनों को इक्वल पैसा मिलना चाहिए। तो ये पच्चीस साल का होगा मतलब फ्यूचर में पैसा मिलेगा, तो इसकी फ्यूचर मान लो कि एस है, तो तीनों को इक्वल पैसा मिलेगा। तो यही पूछता है कि यह इक्वल पैसा कितना होगा, यही क्वेश्चन में पूछता है। इंटरेस्ट रेट जो है वह थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है, three point five percent rate of interest है ईयरली, ठीक है। इस क्वेश्चन में ये नहीं लिखा हुआ है कि कंपाउंड इंटरेस्ट है कि सिंपल इंटरेस्ट है, तो आप सिंपल इंटरेस्ट लगा लीजिए। बेटा एक बात जरा सुनोगे, एफ टी मतलब है प्रेजेंट वैल्यू हमने मान लिया, ये सारे के सारे प्रेजेंट वैल्यू, ये T means present value of Tom, D means present value of Dick and H means present value of Harry, ठीक है, ये हो गया। अब जरा मुझे बताइए प्रेजेंट की फार्मूला क्या है, ए वन प्लस आई होल का पावर ए नहीं जी, प्रेजेंट वैल्यू का फार्मूला क्या होता है, पी इक्वल टू क्या होता है, आई इंटू सिंपल इंटरेस्ट लगाएंगे बच्चे, सिंपल इंटरेस्ट का फार्मूला लगाएंगे, ठीक है। तो बच्चे एक बात जरा सुनिए, सिंपल इंटरेस्ट वाला, तो future value is equal to formula होता है P one plus R T by एक सौ, ये फार्मूला होता है। तो पी इक्वल टू क्या लिखोगे, ये हो गया future value divided by one plus R T by सौ, ठीक है, ये फार्मूला है प्रेजेंट वैल्यू का। अब टॉम के लिए, टी के लिए, T plus D plus H यह इक्वल टू है एक लाख रुपए। बेटे एक बात जरा बताओ, टी इक्वल टू क्या होगा, यह टी है तो एफ के जगह पर हमें क्या है, एस है, एस वन प्लस, ये बताइए R T rate of interest है साढ़े तीन परसेंट, रेट ऑफ इंटरेस्ट साढ़े तीन परसेंट है तो थ्री पॉइंट फाइव हो गया इंटू, बेटा ये नौ साल का है, पच्चीस साल होने में उसको सोलह साल समय लग जाएगा, सिक्सटीन ईयर्स, तो इंटू सिक्सटीन डिवाइडेड बाई एक सौ, फिर प्लस डी के लिए अब डी हो गया, एफ इसके क्या है फ्यूचर वैल्यू एस है, one plus rate of interest three point five into time, अभी बारह साल का है, पच्चीस साल होने में कितना समय लगेगा, बारह साल का है, पच्चीस साल होने में तेरह साल समय लग जाएगा, थर्टीन ईयर्स लग जाएगा। तो कितना लिखोगे बेटे, थर्टीन डिवाइडेड बाई एक सौ, फिर प्लस अब हैरी के लिए तो यहाँ हो गया एच, एफ के जगह पर इसकी फ्यूचर वैल्यू क्या है, एस है, one plus three point five into, ये पंद्रह साल का है, पच्चीस साल होने में दस साल लग जाएगा समय, तो बेटा टेन बाई एक सौ कर दो, ये पूरा का पूरा इक्वल टू एक लाख है। अब आप इसके आगे खुद करें, टेक एस कॉमन और एस की वैल्यू आप निकालिए, आपका आंसर नन ऑफ these आएगा, आंसर नन ऑफ these आएगा। तो इतना काम आपको करना है, ठीक है। हाँ जी बच्चे एक बात जरा सुनो, मैंने इसका आंसर है, ठीक। हाँ जी बच्चे एक बात जरा सुनो, पेज नंबर है 1.41, क्वेश्चन नंबर 69, 1.41 क्वेश्चन नंबर 69, ये रक्षा करी का क्वेश्चन है। 1.41 क्वेश्चन नंबर है 69। हाँ जी रक्षा करी में तुम्हारे सवाल का जवाब बता रहा हूँ, ठीक है। इधर देखिएगा जी, इधर देखिए बेटे, इधर देखिए, ठीक है, इधर देखिए, ठीक है। हाँ जी बच्चे, तेजा देवालिया, सबसे पहली बात जरा देखिए कि हम लोग जो काम करेंगे वह पहले बच्चे पढ़े नहीं और पढ़े नहीं और हम ऑल चैप्टर का क्लास शुरू करवा दे तो ये जेन्युइन नहीं होगा, ठीक नहीं होगा। तो इसीलिए, इसीलिए, आ, अभी नहीं हम क्वेश्चन करेंगे, लेकिन एग्जामिनेशन का समय जब काफ़ी नज़दीक आ जाएगा तब करेंगे, ठीक है ना जी तेजा। हाँ बच्चे ये देखिएगा I C A I book, page number है 1.41, क्वेश्चन नंबर है 69। बच्चे एक बात जरा सुनिएगा, ये वन बाई टू पावर है इसका, तो जरा देखोगे क्वेश्चन नंबर 69 में तो ये पावर को यहाँ पर लिखोगे, बचेगा कौन, ए बेस बी। फिर यहाँ पर 3 पावर है तो 3 को यहाँ लिखोगे, बचेगा कौन, बी बेस सी। फिर ये टू बाई थ्री है तो टू बाई थ्री लिखोगे, बचेगा कौन, लॉग सी बेस ए, ठीक है। रक्षा करी ए बचेगा। अब आप कैंसिल करना है तो आप पहले कैंसिल करिए, यह है 3, या 3 कैंसिल, 2 से 2 कैंसिल हो गया। रक्षा करी जरा देखोगे, log two A base B into log B base C into log C base A. मैंने आपको रूल बताया था लॉग का, और वो है डायगोनल रूल। या बी से बी कैंसिल, सी से सी कैंसिल, तो बचा कौन, डायगोनली ये जो है वो कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ ए बचेगा और यहाँ बेस ए बचेगा, तो ए बेस ए। और बच्चे जब ये दोनों सेम हो तो आंसर क्या होता है, वन, तो answer is one, answer is one. तो रक्षा करी तुम्हारे सवाल का जवाब बता दिया, ठीक है, तुम्हारे सवाल का जवाब बता दिया। राघव सिंघल बच्चे 49 में बी एंड सी बोथ होना चाहिए। ओ यार ठीक है, ये तो तुम खुद सवाल का जवाब बताने लगता है कि ये होना चाहिए, वो होना चाहिए, बी एंड सी होना चाहिए। The subset of E satisfying. बेटा एक बात जरा सुनो ना, हेलो इधर देखिएगा जी, अ, राघव सिंघल ये कहता है वो सबसेट बजाओ जो इस कंडीशन को फुलफिल करे, तो ये नहीं कि खाली आप ये कर दो, ये पूरा सेटिस्फाई ये कर रहा है, इसके हर मेंबर के लिए देखना है, ईच मेंबर, इसको अगर एक्स मान लो तो इसके ईच मेंबर के लिए होना चाहिए, तो इसके कौन कौन सा मेंबर है, तो seven six seven eight nine, ये सारा का सारा सेटिस्फाई करता है, इसमें 6 नहीं है, तो आंसर बी होना चाहिए। आप देखिए क्या है आंसर पीछे, एक मिनट रुको बताता हूँ। टाइप 1 क्वेश्चन नंबर 49, टाइप 1 क्वेश्चन नंबर 49 बी, ठीक तो है, ठीक है, हाँ जी बच्चे। राघव सिंघल तुम्हारे सवाल का जवाब बता दिया। आकांक्षा खन्ना हेलो जी हेलो। मीनल जाट आई सी ए आई, पहले है शोभित का क्वेश्चन देखते हैं, 13.7 क्वेश्चन नंबर 6, 13.7 क्वेश्चन नंबर 6, रुकिए, 13.6 क्वेश्चन नंबर 7 बताता हूँ बच्चे, बताता हूँ। थर्टीन पॉइंट शोभित 13.7 का क्वेश्चन नंबर 6, 13.7, और मैं ढूंढ रहा हूँ 6 क्वेश्चन नंबर 7। ये बच्चे एक बात जरा सुनो, ये पिछले बार ये क्या कहते हैं, एक बच्चा ने पूछा था, यहाँ पर प्रिंटिंग एरर है और इस प्रिंटिंग एरर को आप ठीक कर लीजिए, ठीक है, हाँ जी, प्रिंटिंग एरर को आप ठीक कर लीजिए। हाँ बच्चे एक बात जरा सुनिएगा, क्या है वो जरा देख बता रहा हूँ बच्चे, ठीक है। यहाँ x plus y is equal to two x है, ये मॉड्यूल में भी गलती था, तो अब जरा देखो शोभित, x प्लस वाई अगर टू एक्स है तो y इक्वल टू क्या होगा? It means y is equal to x हो जाएगा। Y और x इक्वल हो गया, इसका मतलब डोमेन और रेंज दोनों इक्वल हो गया, तो इक्वलिटी हो गया ना। अब इक्वलिटी जो रिलेशनशिप है वो कौन सा रिलेशन होता है? Equality, the relationship equality is which type of relation, is which type of relation. तो क्या है, रिफ्लेक्सिव भी होता है, सिमेट्रिक भी होता है, ट्रांजिटिव भी होता है और इफेक्ट इक्विवेलेंस भी होता है, चारों का चारों होता है। तो ऑप्शन ऑल आर करेक्ट, तो आंसर हो गया जी ऑल आर करेक्ट। ठीक है ना जी। मीनल का सवाल लेते हैं, 5.27 क्वेश्चन नंबर आईसीआई का, ये हमेशा आईसीआई से ही सवाल करती है। 5.27, 5.27 कहाँ गया भैया? 5.27 क्वेश्चन नंबर कौन सा पूछी? 10 और 12, क्वेश्चन नंबर 10 एंड 12। ये जरा देखो जी, मीनल का सवाल है, मीनल का सवाल है बच्चे, एक बात जरा सुनो, यहाँ देखिएगा जी, यहाँ देखिएगा, 10 नंबर का पहले है the number of diagonals in a decagon. Decagon का मतलब है the polygon having, having 10 sides, उसको कहते हैं डेकागन। अब जरा मुझे एक छोटा सा बात बताने दो, I C A I book page number है 5.27, क्वेश्चन नंबर है 10, क्वेश्चन नंबर है 10। अच्छा एक छोटा सा बात बताओ, जैसे ये है रेक्टेंगल है, तो बच्चे इसको साइड्स बोलते हैं, दे आर साइड्स, और इसको डायगोनल बोलते हैं, इसको डायगोनल बोलते हैं, ठीक है। इसी तरह से जैसे पेंटागन है, ये पेंटागन है, तो ये सभी साइड्स है, इसको ज्वाइन करोगे, इसको ज्वाइन करोगे, इसको ज्वाइन करोगे, इसको ज्वाइन करोगे, इसको कहते हैं डायगोनल्स। तो क्वेश्चन में कहता है टोटल डायगोनल्स कितने होंगे। अब जरा एक बात बताओ, डायगोनल क्या है? It is a straight line. तो स्ट्रेट लाइन एक स्ट्रेट लाइन है, तो बेटा इस स्ट्रेट लाइन को बनाने के लिए हमें दो पॉइंट चाहिए। इसका मतलब है 1 2 3 4, चार पॉइंट में से किसी दो लाइन को सेलेक्ट करेंगे और उसको ज्वाइन करेंगे तो that will give you a straight line. तो बच्चे यहाँ डेकागन है, तो डेकागन है तो नंबर ऑफ डायगोनल्स बेटा 10 पॉइंट डेकागन में कितने वर्टिसेस होते हैं इस तरह के, इसको कहते हैं वर्टिक्स, तो 10 वर्टेक्स होते हैं। इस 10 पॉइंट में से कोई भी दो पॉइंट को सेलेक्ट करोगे तो ये होगा आपको टोटल नंबर ऑफ लाइंस। लेकिन बेटे जैसे ट्रायंगल रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल में कितने साइड्स है?
पाँच, पेंटागन में सॉरी इसमें चार है, पेंटागन में पाँच, हेक्सागन में छः, डेकागन में टेन। तो नंबर ऑफ साइड्स माइनस कर दीजिए, it will give you the total number of diagonals in data decagon. तो बेटा टेन सी टू का मतलब क्या हुआ, दस से स्टार्ट कीजिए, आप पहले दो फैक्टर को लिखिए। अब बताइए नीचे टू है तो टू से डिवाइड कर दो माइनस टेन, तो ये हो जाएगा forty five minus ten is equal to हो जाएगा थर्टी फाइव, तो आंसर इज थर्टी फाइव। बेटे क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर हो गया option B is the correct answer, option B is the correct answer. Meenal का एक सवाल और है और वो क्वेश्चन है question number twelve. Question number twelve बच्चे, क्वेश्चन नंबर है ट्वेल्व और वो क्या है जरा देखिएगा जी, वो क्या है, the number of straight lines obtained by joining sixteen points on a plane, no three of them being on the same line. मतलब कोई भी तीन पॉइंट एक लाइन पर नहीं है, इसका मतलब ये हुआ। तो total number of straight lines, how many points are there, there are sixteen points and we have to make straight line. ठीक है, स्ट्रेट लाइन। तो स्ट्रेट लाइन के हमें कितने पॉइंट्स चाहिए, एक स्ट्रेट लाइन बनाने के लिए टू पॉइंट्स चाहिए। तो answer will be sixteen C two, तो answer will be sixteen C two. बेटे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का आंसर जो होगा, number of straight lines is equal to sixteen C two. Sixteen से स्टार्ट करो, ब्रेक करोगे तो बेटा यही आएगा, और दो है तो फैक्टोरियल दो से डिवाइड कर दो, फैक्टोरियल दो दो होता है, ठीक है, पंद्रह गुणा आठ एक सौ बीस, तो हो गया आंसर पंद्रह इंटू आठ एक सौ बीस, तो वन ट्वेंटी होना चाहिए। Option A is the correct answer, option A is the correct answer. ठीक है, option A is the correct answer. बच्चे एक बात जरा सुनो, सत्यम शुक्ला जी प्रणाम जी प्रणाम। अच्छा जी, कहता है सर इस बार आपके वजह से पास हो गया जी। बच्चे धन्यवाद जी, हमें याद किया इसके लिए, तुम्हारी मेहनत है, तुम्हारी लगन है, तुम्हारी प्रयास है, ठीक है, और सभी बड़ों का आशीर्वाद है जिससे तुमने पास हो गया, जिस, जिसकी भी आशीर्वाद सबको मिला है, सभी को धन्यवाद, और हमें याद रखने के लिए भी धन्यवाद, थैंक यू सो मच। ठीक है बच्चे, एक बात जरा सुनो, इधर ध्यान से देखिए, थर्टीन पॉइंट सेवन क्वेश्चन नंबर छः था, रुको जी, थर्टीन पॉइंट सेवन क्वेश्चन नंबर छः था, ये बोल रहा है छः नंबर सवाल। बेटा ठीक है शोभित यार ये क्वेश्चन में है तो देखो ये एरर है, टाइपिंग एरर है, ये कुछ भी नहीं है। X Y is equal to X ही है, इट इज नथिंग बट ये जो भी है ये क्या है, एक्स कॉमा वाई। यहाँ पर ऐसे नहीं लिखना है एक्स कॉमा वाई, ये दोनों है, इसमें कंडीशन लगाया हुआ है y is equal to X, ये सब कुछ नहीं है, एक्स कॉमा वाई ये सब कुछ नहीं है, y is equal to X है। It is also a relation of equality, और इसीलिए रिफ्लेक्सिव भी होगा, सिमेट्रिक भी होगा, ट्रांजिटिव भी होगा। All three options are correct, इसमें नन ऑफ दिस दिया हुआ है, तो option A B and C all three answers are correct. तो आंसर हो गया जी। हाँ जी बच्चे एक बात जरा सुनोगे, इधर ध्यान दे देना। तो तुम शोभित तेरे सवाल का जवाब दे दिया, ठीक है। एक मिनट शांत रहो बच्चे, एक मिनट शांत रहो, एक मिनट शांत रहो। एक रश्मि कुमारी का क्वेश्चन है बच्चे, और पेज नंबर है 12.8, क्वेश्चन नंबर 50। बताता हूँ अर्नव, तुम्हारा भी सवाल बताता हूँ, बता के ही जाऊंगा, ठीक है। हाँ जी बता के ही जाऊंगा। 12.8 क्वेश्चन नंबर 50, 12.8 क्वेश्चन नंबर है 50। ये बच्चे एक बात जरा सुनो, रश्मि कुमारी इस सवाल का जवाब देखो, एक मिनट सुनो बच्चे, सुनो बच्चे, एक मिनट सुनो। अरे बेटा एक बात जरा बताओ, पेज नंबर, पेज नंबर है 12.8, क्वेश्चन नंबर है 50। कहता है the sum of the first 20 terms of a GP is 244 times the sum of the first 10 terms. तो कहता है कॉमन रेशियो बताओ Rashmi, sum of first 20 terms of a GP is equal to 244 times of sum of first 10 terms. ये दिया हुआ है क्वेश्चन में, ठीक है ना। एक बात जरा सुनो बच्चे, एक बात जरा सुनो। अब sum of n terms of a GP, इसकी फार्मूला होती है ए आर का पावर एन, तो एन के प्लेस पर 20 है, minus one divided by R minus one. Right side में लिखोगे 244, यहाँ लिखो ए आर का power 10 minus one divided by R minus one. ठीक है रश्मि बेटा एक बात जरा बताओ, आर माइनस वन से आर माइनस वन दोनों साइड के लेफ्ट राइट साइड का कैंसिल, ए से ए कैंसिल हो गया। अब जरा देखो बेटा एक बात बताओ, one can be written as one square लिख सकते हैं ना, तो लेफ्ट हैंड साइड में हम लिख सकते हैं आर का power 10 whole square minus one square, right side में लिखोगे 244 आर का पावर टेन माइनस वन। बेटा सिर्फ इतना ही के लिए क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट। अब A square minus B square का फॉर्मूला लगाइए तो क्या होगा, आर का power ten minus one, A plus B into A minus B, तो यह हो गया बच्चे टू फोर्टी फोर आर का पावर टेन माइनस वन, ये दोनों के दोनों सेम है, कैंसिल हो गया। अब जरा बताओ मुझे Rashmi, ten is equal to two forty four है, इस वन को राइट साइड में ले जाओगे तो minus one that is two forty three, two forty three है ना। अब इस टू फोर्टी थ्री को हम क्या लिख सकते हैं, टू फोर्टी थ्री को क्या लिख सकते हैं, तो बच्चे एक बात जरा सुनो, ये हो गया टू होल पे पावर पाँच, क्योंकि थ्री पे पावर पाँच को हम लिख सकते हैं टू फोर्टी थ्री। अब बताओ लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड दोनों साइड के पावर इक्वल है, तो therefore base will be equal, तो R square will be three, that implies R equal to plus minus root three. ये हो गया आपका आंसर। ठीक है रश्मि, तुम्हारे इस सवाल का जवाब हो गया option A is the correct answer, option A is the correct answer. Rashmi के एक सवाल का जवाब बता दिया। अब जरा अर्णव का एक सवाल लेते हैं, पेज नंबर है, रश्मि का एक सवाल और लेते हैं क्योंकि पास नहीं है, तेरह नंबर सवाल। हम्म, रश्मि का तुम तो फिर वहां पर पहुंच गई। हम्म, चलो रश्मि और अर्णव दोनों की सवाल लेंगे। Page number 14.7, question number 49 and 50, ये दोनों सवाल को बच्चे आपको देखना चाहिए CA FOUNDATION के किताब में। ठीक है, हाँ जी बच्चे एक बात जरा सुनिए, क्वेश्चन नंबर 49 एंड 50। सबसे पहली बात जरा देखिएगा जी, हेलो, यहाँ पर जरा देखिएगा, 49 तो अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन 50 नंबर जो क्वेश्चन है very very time consuming question. तो बच्चे एक बात जरा सुनो, क्वेश्चन नंबर 49 इधर देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 49, क्वेश्चन नंबर 49, पेज नंबर है 14.7, ये y इज इक्वल टू दिया हुआ है x plus root over x square minus one, हाँ होल पे पावर एम है बच्चे। Take log on both side, इधर भी लॉग ले लो तो इधर भी लॉग ले लो। अब ये क्या होगा, एम क्या हो जाएगा, यहाँ आएगा तो log x plus root over x square minus one इतना आ जाएगा। अब क्या करो, डिफ्रेंशिएट कर दो, तो डिफ्रेंशिएट कर दोगे तो क्या आएगा, लॉग वाई का डिफ्रेंशिएशन वन अपॉन वाई, ठीक, और इस y का differentiation d y upon d x, ये m है तो m, चेन रूल से इसकी डिफरेंशिएशन क्या होगी, one upon x plus root over x square minus one, ठीक है। अब इसके भीतर जो भी है वो सबको डिफ्रेंशिएट करके लिखो, तो x की डिराइवेटिव वन हो गया, इसकी derivative one by two root x square minus one, इस एक्स स्क्वायर का डिराइवेटिव टू एक्स, इस वन का जीरो, यही हो गया। अब चलिए जरा सिंप्लीफाई करिए, यह हो गया m by x plus root over x square minus one, ये बच्चे टू से टू कैंसिल हो गया, एलसीएम लोगे तो root over x square minus one आएगा, ये यहाँ आएगा तो x square minus one plus यहाँ बच गया एक्स। बेटा ये दोनों के दोनों सेम है, कैंसिल हो गया। अब जरा देखोगे बच्चे d y upon d x, यहाँ वन अपॉन वाई है, तो यह क्या हो गया m upon root over x square minus one, यही है ना, इतना ही है बच्चे, इतना ही है, फोर्टी नाइन इतना हो गया। अब बच्चे एक बात जरा बताओ, इस रूट को हटाना है तो क्या करेंगे, क्या करेंगे बच्चे, इसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करोगे तो इट विल बिकम, इस y को इधर भेज दो तो square root of x square minus one into d y upon d x, right side हो जाएगा एम वाई, यही होगा ना जी, यही होगा। अब हमें क्वेश्चन में ये रूट नहीं है तो दोनों साइड में स्क्वायर करोगे तब हमारा आएगा, तो इसको जब स्क्वायर करोगे बच्चे तो इसका स्क्वायर करोगे तो स्क्वायर हट जाएगा, और d y upon d x का होल स्क्वायर, राइट साइड में क्या होगा एम स्क्वायर वाई स्क्वायर। अब एम स्क्वायर वाई स्क्वायर को लेफ्ट हैंड साइड में भेजोगे तो राइट साइड में क्या होगा जीरो, तो answer will be zero, answer will be zero. तो बच्चे इसके आंसर क्या हो जाएँगे, इतना इसको इधर भेज दोगे तो ये माइनस हो जाएगा तो राइट साइड में जीरो बचेगा, तो answer is zero. Question number forty nine का आंसर बता दिया जी। अच्छा बच्चे एक बात जरा सुनिए, इधर ध्यान से सुनिएगा जी, बच्चे इधर ध्यान से सुने। क्वेश्चन नंबर पचास मैं आपको हिंट्स दे देता हूं, लेकिन करना तुम्ही को है, मैं करूंगा नहीं, ये बहुत टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन है बच्चे। क्वेश्चन नंबर पचास यहां है f x is equal to मान लो वाई है, it is equal to four minus two x divided by two plus three x plus three x square. F dash का मतलब होता है derivative, differentiate. F dash x का मतलब होता है d y upon d x.
अब इसको आप डिफ्रेंशिएट करो तो क्वोशेंट रूल लगा दो। क्वोशेंट रूल लगाओगे तो क्या होगा बेटा, क्वोशेंट रूल लगाओगे तो क्या होगा बच्चे, यहाँ पर तरीका बताया हुआ है कि डिनोमिनेटर को होल स्क्वायर करो, two plus three x plus three x square, ठीक। न्यूमरेटर को डिफरेंशिएट करो, डिफरेंस डिनोमिनेटर को छोड़ो, तो इसकी डिराइवेटिव जीरो, टू है तो टू एक्स की डिराइवेटिव वन, इसका डिफरेंशिएशन हो गया, इसको कुछ नहीं करना, two plus three x plus three x square, अब माइनस, अब न्यूमरेटर को कुछ नहीं करना, लेकिन इसको डिफरेंशिएट करके मल्टीप्लाई करना है, तो टू का जीरो हो गया, थ्री एक्स का बेटा plus three, three x square का होगा सिक्स एक्स, ये हो गया डिराइवेटिव। बच्चे इसके आगे तुम्हें करना है, क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है f dash x equal to zero, that is इतना इक्वल टू जीरो मतलब पूरी कंप्लीट रिजल्ट जो है वह इक्वल टू जीरो है। अब जरा एक बात जरा सुनो, it is equal to zero, ये क्या है, तो ये क्या है, जीरो दिया हुआ है, हमारे क्वेश्चन में जीरो दिया हुआ है। बच्चे मल्टीप्लाई करिए तो minus four minus six x minus six x square, ठीक है, इससे मल्टीप्लाई करो अब, तो ये क्या हो जाएगा माइनस ट्वेल्व, ये हो गया छः गुना चार, छः इंटू चार कितना हो गया twenty four x, minus minus plus two into three तो प्लस सिक्स एक्स, और छः गुना दो बारह एक्स स्क्वायर। डिनोमिनेटर में बेटे एक बात जरा बताओ, इतना इक्वल टू आपको जीरो है तो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो तो जीरो इंटू इतना इक्वल टू क्या होगा, जीरो ही तो आएगा, तो इतना इक्वल टू जीरो हो गया। बच्चे अब आपको काम करना है, ट्वेल्व एक्स स्क्वायर में सिक्स स्क्वायर माइनस करो तो सिक्स एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है, six x minus six x cancel हो गया। अब जरा बताइए मुझे, चौबीस प्लस बारह, छत्तीस प्लस चार, चालीस माइनस चालीस इज इक्वल टू हो गया जीरो, माइनस चालीस इक्वल टू जीरो। तो बच्चे x six x square is equal to हो गया चालीस, चालीस ही हुआ ना, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू हो गया चालीस बाईस छः। तो एक्स की वैल्यू निकालना है बच्चे, तो, तो, तो एक्स की वैल्यू निकालना है तो एक्स इज इक्वल टू कितना हुआ, मुझे लगता है बच्चे, मुझे लगता है कि, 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 कि इसमें कुछ टाइपिंग एरर है, या नहीं तो ऑप्शन में कुछ गड़बड़ी होगा। तो ऑप्शन इसकी आंसर दिया हुआ है सी इक्वल टू जीरो, ना जी ना, ये हो जाएगा रूट ओवर कितना बीस बाई Twenty by three plus minus twenty by three. मैं इसको देखता हूँ जरा, CA FOUNDATION II की किताब में देखता हूँ, इसको CA FOUNDATION II के किताब में देखता हूँ बच्चे, CA FOUNDATION II के किताब में देखता हूँ पचास। अगर आंसर मैच नहीं करता है तो एक बार और देखना पड़ेगा। ये हो गया सेट ए क्वेश्चन नंबर पचास का A, two one plus five by three, hmm, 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 five by three. बच्चे एक बात जरा सुनो, इसमें, इसी में, इसमें प्रॉब्लम है, दिक्कत है, गलत है, इसमें कहीं ना कहीं गलत है, ठीक। हाँ जी, मैं ऐसे आप एक बार चेक कर लो, मैं तरीका बता दिया, तरीका बता दिया। फोर माइनस टू एक्स है तो ठीक है, two plus three x plus three x square एकदम ठीक है, ठीक है, ठीक है बेटा, ये हमारा ठीक है, ये मैं, मेरा गलत नहीं है, ठीक है, ठीक है। इसको डि-, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, इसको एज इट इज ठीक है, इसको एज इट इज रखा, इसको डिफ्रेंशिएट किया, ठीक बेटा, दो से मल्टीप्लाई किया तो ये माइनस चार, ये माइनस छः, माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर एकदम ठीक है। चार इंटू तीन बारह हो गया, छः गुना चार चौबीस, यहाँ पर एक्स छूट गया, एक गलती हो गया यहाँ पर, फोर इंटू सिक्स चौबीस एक्स, बेटा यहाँ एक्स छूट गया, मेरे से गलती हो गई। अब यहाँ minus into minus plus plus ये हो गया तो plus six x plus six x हो गया, प्लस छः गुना दो बारह एक्स स्क्वायर, ठीक है बेटा, यहाँ पर गलत हो गया यहाँ पर, ठीक। अब जरा देखते हैं, बारह माइनस छः तो सिक्स एक्स स्क्वायर हो गया, ये हो गया जी तुम्हारा, ये तो कैंसिल हो गया तो माइनस ट्वेंटी फोर एक्स हो गया, ठीक है। बारह और चार सोलह तो minus sixteen is equal to zero हो गया। अब चलते हैं जी, दो से डिवाइड कर दो इसको, तो ये कितना हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स माइनस आठ इक्वल टू जीरो। डिस्क्रिमिनेंट डी निकाल लो तो ये हो जाएगा square root of B square minus four A C, तो माइनस बारह का स्क्वायर फोर, ए के जगह पर थ्री, सी के जगह पर माइनस आठ। बेटे इसको सिंप्लीफाई करो, फिर उसके बाद ये वाला फार्मूला लगा देना, root over D divided by two A, ये वाला फार्मूला लगा देना, आपका आंसर मैच कर जाएगा। ठीक है, तब आपका आंसर मैच कर जाएगा जी। ठीक है, हाँ जी बच्चे एक बात जरा सुनिएगा। ठीक, मैंने इस सवाल का जवाब बता दिया। ए में ग्यारह में मेरे हिसाब से ऑप्शन डी आ रहा है, एक बार आप बता दो। ये तो सब में मेरे हिसाब से कर देता है राघव सिंघल, तेरे हिसाब से मेरे हिसाब से, अरे बोलो ना कि ये बता दो सर, मेरे हिसाब से तेरे हिसाब से, मेरे तेरे क्या होता है। क्वेश्चन नंबर है इलेवन, क्वेश्चन नंबर इलेवन, तेरे हिसाब से क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए। तो तुम सही हो सकते हो, गलत थोड़े हो सकते हो। ये जरा देखोगे, कैन बी रिटन एज, बेटा एक बात जरा सुनिएगा, कैन बी रिटन एज, तुम्हारे हिसाब से, तुम्हारे हिसाब से ऑप्शन डी आंसर होगा और एकदम ठीक होगा, ठीक हो, बट आंसर को मैच कराने के लिए एक जगह छूटा हुआ है और वह छूटा हुआ उसको ठीक करना पड़ेगा। ठीक है ना जी? हाँ जी, ओ तुम ये थोड़ा सा ठीक करना पड़ेगा। ठीक है ना Raghav Singhal, according to you you are right. लेकिन बेटा क्वेश्चन नंबर इलेवन, क्वेश्चन इलेवन देखता हूँ पीछे आंसर क्या है। इलेवन का बी है तो इसको थोड़ी सी सुधारनी पड़ेगी और it should be equal to A हो गया, एक्स नहीं होगा, it should be equal to two x, बाकी सब ठीक है। अगर ऐसे कर लेते हैं तभी अगली एडिशन में जाकर ठीक हो पाएगा। ठीक, तो ये ऑप्शन बी करेक्ट होगा कब, जब if x equal to two x, x के प्लेस पर टू एक्स राइट करोगे then it will be correct. Clear? Question number eleven हो गया बच्चे। अब है तुम्हारा सवाल का जवाब हो गया बच्चे। एक है कि रश्मि कुमारी का क्वेश्चन है 14.4, क्वेश्चन नंबर 13। रुको जी, फिर उसके बाद मीनल तुम्हारे सवाल का जवाब बताता हूँ। 14.4 क्वेश्चन नंबर है 13, 14.4 क्वेश्चन नंबर है 13। बेटे रश्मि, सबसे पहले तो ए नहीं है, पहली सवाल। दूसरा, पहला बात, यहां पर कॉमा है, हमें dy upon D x निकाल कर बताना है और कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में और कुछ भी नहीं है। ठीक है ना रश्मि, जरा देखो पेज नंबर है 14.4, ये क्वेश्चन में दिया हुआ x square by a square minus y square by a square is equal to one, a दिया हुआ है। टेक एलसीएम, दोनों साइड में ए स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दो तो बच्चे ये होगा x square minus y square is equal to a square. बच्चे वाई स्क्वायर मुझे चाहिए तो y square equal to x square minus a square हो गया। अब आप दोनों साइड में डिफ्रेंशिएट कर दो, आंसर आ जाएगा। देयरफॉर ये हो गया, डिफ्रेंशिएट करोगे तो टू वाई, ये होगा d y upon d x, x square का टू एक्स होगा, ए का जीरो हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो गया। इसकी ट्रिक्स भी बताया था, वो आप इम्प्लिसिट फंक्शन वाला वो तरीका लगा लो। तो d y upon d x is equal to क्या होगा, it will be x upon y. तो answer is x upon y. Y की वैल्यू रख दो बेटे, put the value of y, तो वाई इज इक्वल टू क्या होगा, square root of x square minus a square, तो x square minus a square, ये आपका आंसर है। X upon root, option B is the correct answer, option B is the correct answer. ठीक है, option B is the correct answer. अब मैं मीनल का सवाल देख रहा हूं। मीनल का सवाल है क्वेश्चन नंबर, पेज नंबर 5.29, 5.29 क्वेश्चन नंबर है four nine ten, four nine ten, four nine ten. ये देखो मंदसौर की बच्चे, एक बात जरा बताओ, ठीक है, वहाँ पर बच्चे सब हैं बहुत सारे, लेकिन बच्चे वो लाइव आते नहीं हैं, डाउट्स पूछते नहीं, पूछते नहीं यार, मज़ा नहीं आता। बच्चे सवाल पूछना चाहिए, आना चाहिए, ठीक है। और इस तरह से करेंगे तो लगे रहेंगे, फायदा होगा आपको। बच्चे क्वेश्चन नंबर है four nine ten, four nine ten, ये फोर नंबर क्वेश्चन है, फोर नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर, पेज नंबर है five point two nine, question number है four. Eight guest have to be seated four on each side of a long rectangular table. Two particular guest desire to sit on one side of the table and three on the other side. The number of ways seating arrangement can be made. बेटा एक बात जरा सुनो, एक टेबल है, आठ गेस्ट है तो चार इधर बैठेंगे, चार इधर बैठेंगे। क्वेश्चन सेटर कहता है कि दो गेस्ट इस साइड में बैठना चाहता है और तीन गेस्ट इधर बैठना चाहता है। ये तो दो बैठ गया, तीन इस साइड में आ गया, दो इस साइड में आ गया। कहेगा कि मैं इधर ही रहूँगा और एक कहता है मैं इधर ही रहूँगा। अब जरा देखो मिनल, हमारे पास दो या तीन पांच गेस्ट तो अपनी जगह पकड़ लिए, अब हमारे पास थ्री गेस्ट और बचे। इस साइड में मुझे दो गेस्ट और चाहिए, तो तीन गेस्ट बच गए, उसमें से कोई भी दो गेस्ट को लेफ्ट हैंड साइड में हमें सेट करना पड़ेगा। तीन में से दो इस साइड में आ गए तो रेस्ट कितने बच गए, एक गेस्ट। इस साइड में तीन बैठे हुए हैं पहले से, तो एक गेस्ट जो बच गया उसको इस साइड में भेजना पड़ेगा। अब टोटल वेज जरा देखोगे तो total wage is equal to कितना हो जाएगा बच्चे, तो total wage is equal to A three C two हो गया और इस साइड का कॉम्बिनेशन वन सी वन हो गया। लेकिन बेटा अरेंजमेंट पूछ रहा है, कॉम्बिनेशन नहीं पूछ रहा, अरेंजमेंट पूछ रहा है। तो बच्चे एक बाजरा सुनो, हेलो जरा इधर ध्यान दे देना जी। शुभम बाबू प्रणाम जी, प्रणाम, कैसे हैं आप? ठीक है, ठीक है, हमारा पुराना स्टूडेंट है और आपने मुझे याद किया, ठीक है जी, ठीक है। और बोलते हैं तो बहुत खुशी होती है, बहुत खुशी होती है बच्चे, बहुत खुशी होती है, ठीक है। हाँ जी, गॉड ब्लेस यू शुभम, ऐसे ही आगे बढ़ते रहो, डर तुम्हारा खत्म हुआ, आगे बढ़ते जाइए, हमारी शुभकामनाएं आपके साथ रहेगी, ठीक है। अच्छा बेटा एक बात जरा सुनो, इस साइड को अरेंजमेंट करना है तो इधर जो चार आदमी है, ये चारों के चारों आदमी इधर ही अपनी जगह इंटरचेंज करेंगे। कितने तरीका से? फैक्टोरियल चार तरह से। इस साइड में भी तो चार आदमी हैं, मीनल तीन और एक चार आदमी है, ये चारों के चारों आदमी इस साइड ही अपनी जगह इंटरचेंज करेंगे। कितने तरह से? फैक्टोरियल चार तरह से। सिंप्लीफाई कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। सिंप्लीफाई कर लो बच्चे, आपका आंसर आ जाएगा। थ्री सी टू का मतलब हो गया तीन, चार फैक्टोरियल चौबीस होता है, वन सी वन वन हो गया, अब फोर फैक्टोरियल ट्वेंटी फोर होता है। बच्चे twenty four into twenty four into three, तीनों को मल्टीप्लाई करिए, ट्वेंटी फोर का square into three, one seven two eight, तो answer is one seven two eight. Meenal question number four का आंसर मैंने बता दिया, ठीक है। अब बच्चे क्वेश्चन नंबर तुम्हारा नाइन बचता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन जरा देखिएगा। हाँ जी, कहता है candidate is required to answer six out of twelve questions which are divided into two groups containing six questions in each group. He is not permitted to attempt not more than four questions from any group. The number of choices are. बच्चे जरा इधर देखो, मीनल बेटे एक बात जरा सुनो, ठीक है जी।
ठीक है बच्चे, ठीक है, हाँ जी, लगे रहो बेटा, लगे रहो, लेकिन जिस रफ्तार से लगे हो वो रफ्तार और बढ़नी चाहिए। क्वेश्चन नंबर नाइन, ठीक है, टोटल ट्वेल्व क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन पेपर में दो ग्रुप है, ग्रुप वन है और ग्रुप टू है। इस ग्रुप में छः क्वेश्चन है और इस ग्रुप में भी छः क्वेश्चन है। क्वेश्चन में कहता है कि भाई हमें क्या करना है, six out of twelve select करना है कि भैया बारह क्वेश्चन में से छः क्वेश्चन को सेलेक्ट करना है। तो selection of six questions, selection of six questions ये हमें सेलेक्ट करना है। अच्छा बेटे एक बात जरा सुनो, अब जरा मुझे बताओ, क्वेश्चन में कहता है कि एक ग्रुप से चार से ज़्यादा आंसर नहीं दे सकते, ये परमिशन नहीं है, ये क्वेश्चन में बोल रहा है, ठीक है। तो अब जरा एक बात बताओ, चार क्वेश्चन अगर इस ग्रुप से दोगे तो मुझे दो क्वेश्चन इस ग्रुप से देना पड़ेगा। एक तो दिमाग में बात ये आ जाइए, या दूसरा ऑप्शन हमारे दिमाग में है कि इससे भी तीन दे दो और इससे भी तीन दे दो, छह क्वेश्चन हो जाएँगे। या हमारे दिमाग में ये भी बात आएगा कि इससे दो क्वेश्चन दे दो और इससे चार क्वेश्चन दे दो, छह हो गया जी। अगर इससे अगर वन दोगे तो इससे पांच देना पड़ेगा, और five is not allowed to answer from each any group. तो बच्चे एक बात जरा सुनो, अब हमें कहता है सिलेक्शन, सिलेक्शन का मतलब कॉम्बिनेशन होता है। तो बच्चे छः में से चार को सिलेक्ट करना है, सिक्स सी फोर, छः में से दो सिलेक्ट करना है, सिक्स सी टू, इसमें आ जाइए, छः में से तीन सिलेक्ट करना है, सिक्स सी थ्री, इस छः में से तीन सिलेक्ट करना है, सिक्स सी थ्री। अच्छा यहां पर जरा देखो, छः में से दो सिलेक्ट करना है, सिक्स सी टू, यहाँ छः में से चार सिलेक्ट करना है, सिक्स सी फोर। बेटा ऑप्शन है, या तो ऐसे करो, चाहे ऐसे करो, चाहे ऐसे करो। जब भी ऑप्शंस हो, चॉइसेस हो, तो दे शुड बी एडेड। तो इस सभी को ऐड कर देंगे और ऐड करने के बाद जो आंसर आएगा that will be the answer. बेटा six C four equal to कितना होगा, छः इंटू पाँच, तीस बाई दो पंद्रह, ये भी पंद्रह, ये भी पंद्रह, पंद्रह इंटू पंद्रह दो सौ पच्चीस। सिक्स सी थ्री कितना होगा, छः पाँच चार, बीस होगा, ये ये ट्वेंटी होगा, ये ट्वेंटी होगा, twenty into twenty four hundred, और ये भी होगा टू टू फाइव। जोड़ करके देखो, ये हो गया दो सौ, दो सौ, चार सौ पचास, आठ सौ पचास। तो answer should be eight hundred fifty. देखिए जी, eight fifty option B is the correct answer, eight fifty is the answer. Meenal बेटा इस सवाल का जवाब दे दिया। अब क्वेश्चन तुम्हारा है टेन नंबर, क्वेश्चन नंबर टेन। एक बात जरा सुनोगे, क्वेश्चन नंबर टेन नॉर्मली सभी बच्चे पूछते हैं इस टेन नंबर क्वेश्चन को। जरा एक बात सुनो बच्चे, कहता क्या है, 8 matches win loss draw are to be predicted, the number of different forecast containing 6 correct result. Correct का मतलब जीतने का रिजल्ट। तो बच्चे टोटल 8 मैच है, 8 मैच में से जीतेगा, हारेगा, ड्रॉ होगा, ये तीन ही बात होगी। क्वेश्चन में तो ये कहता है कि भैया 6 करेक्ट रिजल्ट मतलब है कि 6 मैच तो जीत रहा है, अब उस 2 जो मैच बच गया वहां पर डाउट्स है। तो ऐसा हो सकता है हमारे दिमाग में कि भाई ये दोनों का दोनों हार गए तो एक भी ड्रॉ नहीं हुआ। ऐसा हो सकता है 6 मैच तो हम जीत रहे हैं, वो बात ठीक है, लेकिन जो 2 रेस्ट मैच बच गया उसमें से एक हार गए और एक ड्रॉ हो गया, ये हमारे दिमाग में बात आ सकती है। एक बात और आ सकती है मीनल कि 6 मैच है और दोनों के दोनों ड्रॉ हो गया, हारा एक भी नहीं, 0, और दोनों के दोनों मैच ड्रॉ हो गया। इस 3 कंक्लूजन के अलावा चौथा कोई ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है? नहीं। अब जरा देखिए 8 मैच में से 6 मैच, तो टोटल कितना हो जाएगा, एट सी सिक्स। अब बच गए हमारे पास 2, तो ये दोनों का दोनों हार रहे हैं, यहां पर कुछ भी नहीं है तो छोड़ दो, प्लस यहां पर 8 में से 6 मैच जीतना है तो एट सी सिक्स, ये जो बच गए दो, दो में से एक हार रहा है, अब बच गया एक, तो एक का एक ड्रॉ हो गया। फिर प्लस तीसरा इसके केस में 8 में से 6 मैच तो एट सी सिक्स, दो जो मैच है उसमें से एक भी ड्रॉ नहीं हुआ, सॉरी एक भी हारा नहीं, तो टू सी जीरो। दो मैच है वो दोनों का दोनों ड्रॉ हो गया, तो इसके लिए 2 मैच बच गया ना इसके लिए, तो टू सी टू इतना। बेटा सबको कैलकुलेट कर लो, जो आएगा that will be the answer. Eight C six का मतलब क्या हुआ, 8 7, ये हो गया 28 हो जाएगा, 8 तो सात गुना चार अट्ठाईस, ट्वेंटी एट तो ये हो जाएगा, ये टू सी टू वन हो जाएगा, ये हो गया ट्वेंटी एट, ये हो गया टू सी वन टू हो गया, वन सी वन वन हो गया, प्लस ये हो गया ट्वेंटी एट, ये टू सी जीरो वन हो गया, टू सी टू वन हो गया, ये हो गया ट्वेंटी एट, ये हो गया छप्पन, फिफ्टी सिक्स, ये हो गया twenty eight, twenty eight plus twenty eight का डबल हो गया प्लस फिफ्टी सिक्स, एक सौ बारह, तो रिजल्ट विल बी 112। 112 तरीका से ये निर्णय हो सकता है, कंक्लूजन हो सकता है। तो 10 का आंसर देखिए, option C is the correct answer, option C is the correct answer. ठीक है, option C is the correct answer. ठीक है, हो गया जी। अच्छा बच्चे एक बात जरा सुनो, ठीक है, एक बात जरा सुनो, राघव सिंघल का एक सवाल और आया। तुम्हारे बेटे मीनल सारे सवाल बता दिया मैंने। हाँ जी, एक बात जरा सुनो, 13.6 क्वेश्चन नंबर 33, 13.6 क्वेश्चन नंबर 33, जरा एक मिनट सुनो। 13.6 क्वेश्चन नंबर 33, बच्चे एक बात जरा सुनो, बच्चे राघव, ये क्वेश्चन नंबर 33 में जी नहीं है, ये 9 है, तो इसको पहले ठीक करिए कि ये जी नहीं है 9 है। अब जरा देखोगे x की वैल्यू लोअर लिमिट है 0 और अपर लिमिट है 10। Put x equal to 0 here, तो 1 प्लस 0 1 हो गया, 10 पावर 1 इक्वल टू 10, लोअर लिमिट 10 हो गया। 10 तो हमारे पास सिर्फ पहला ऑप्शन में है, दूसरा तीसरा में नहीं है। अब आइए जी, इसका अपर लिमिट 9 है, पुट करो 1 प्लस 9 10, तो 10 का पावर 10 है जो पहले ऑप्शन में ही अपर लिमिट है, तो इसलिए ऑप्शन क्या हो गया 33 का आंसर हो गया option A is the correct answer. 33 का ऑप्शन हो गया जी option A is the correct answer, हो गया आंसर। चलिए जी बताइए और क्या पूछना है, बोलो बेटा बोलो। ठीक है, ठीक है जी, ठीक है, हो गया। बच्चे एक बात जरा सुनो, thank you so much Raghav ji. ठीक है, और किसी का कोई सवाल है? अब चलो बताओ, अब टेस्ट कौन सा चैप्टर का लूं? बेटे सीक्वेंस एंड सीरीज तक का टेस्ट ले चुका हूं, अब मैं फिर बैक होना चाहता हूं। बैक में है कौन सा चैप्टर का टेस्ट ले लूं दोबारा, जल्दी बताइए। जय दिव्य, एडिशनल क्वेश्चन बैंक बनाओ जरूरी है। बेटा एक बात जरा सुनो, एक मिनट सुनिए। हम इतना बनाए और इतना बनाते बनाते हमारे पास इतना कम समय बचे कि हम ढंग से रिवीजन ना कर पाए, तो बच्चे वहां पर रिजल्ट खराब हो जाती है। कहने का मतलब है कि आप है जितना बनाए उसकी रिवीजन भी करनी है आपको।
है ना, रिवीजन भी करनी है। तो जब रिवीजन करनी है बच्चे, एक बात जरा सुनो, रिवीजन करनी है तो रिवीजन करनी है तो कैसे करोगे, समय बचेगा तब ना। तो इसीलिए सभी क्वेश्चन को करना जरूरी है। जैसे CA INSTITUTE के मैथमेटिक्स में एडिशनल क्वेश्चन बैंक के कुछ क्वेश्चन है जो इंपॉर्टेंट है, जो मैंने अपनी किताब में डाला हुआ है, लेकिन बहुत सारे कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो बेकार हैं, उतने टफ क्वेश्चन आएँगे नहीं। अगर आएँगे भी तो उसको लास्ट में सोचेंगे, उसके वजह से हमारा दस क्वेश्चन छूट जाए तो क्या फायदा उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से, ठीक है। हमें तो मेनली है कि हमें रिजल्ट चाहिए, हमें पहला काम है रिजल्ट चाहिए, और रिजल्ट के लिए हमें क्वेश्चन की सिलेक्शन जरूरी है। और नहीं तो इसी के चक्कर में बस एक क्वेश्चन के चक्कर में दस का लॉस हो जाए तो that will be big loss, है ना। तो वो काम हमें नहीं करना है, ठीक है ना जय दिव्या। तो इसलिए है आप एक्सरसाइज वाले क्वेश्चन को अगर हमारे, हमारी किताब को पढ़ रहे हैं तो हमारी किताब मोर देन सफिशियंट है। नहीं अगर पढ़ रहे हैं तो आप एक काम करेंगे, CA INSTITUTE के किताब के एक्सरसाइज एक्सरसाइज को कर ले। और मेरी एक किताब है, एक क्रैकर किताब है, हमने किताब लिखा है, ठीक है, टैक्समैन पब्लिकेशन से आती है, मैंने ये किताब लिखा है। आप इस किताब के additional question sorry previous year में जो भी क्वेश्चन आया हुआ है उसको बना जाइए। हमारे किताब में बहुत सारे TRICKS हैं, इसलिए मैं इसको प्रेफर करता हूँ। लेकिन बहुत सारे और लोग हैं, बहुत सारे किताबें लिखे हैं, लेकिन उसमें एक तो लेंदी प्रोसेस है, बहुत बड़ा लेंदी प्रोसेस है, टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, ठीक है। हाँ जी, तो कुछ गलतियाँ भी हैं। तो बच्चे हमें क्या करना है, इसको आप इसको बना जाइए, ठीक। अगर हमारी लेक्चर ले चुके हैं तो, नहीं लेक्चर लिए हैं तो एक बात और ऑप्शन हम आपको बोल सकते हैं कि हमारी ही किताब हमने क्विकर शॉर्टकट TRICKS की बुक लिखी है, सिर्फ यूनिक है दुनिया में, हमारा ही CA FOUNDATION के लिए अकेला किताब है। मैंने लिखा है, मैंने लिखा है, मैंने लिखा है, और मेरी अपनी सारी तरीके हैं। कैलकुलेटर TRICKS भी है, शॉर्टकट TRICKS भी है। याद फास्ट कैसे रख करें उसमें बहुत सारे तरीके हैं, प्लस कंसेप्ट और प्लस टाइप वाइज क्वेश्चंस है, वो बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। कम से कम समय में कम से कम क्वेश्चन करके हम रिजल्ट बहुत अच्छी तरह से ला सकते हैं, तो वो आपको बहुत हेल्प करेगा। या तो हमारे लेक्चर लिए है ठीक है करो, नहीं लिया है तो आप हमारे उस किताब को देखिए, वो आपको हेल्प करेगा, ठीक है। हाँ जी, तो जय दिव्य तुम्हें बात को बता दिया। अर्णव शंकर का क्वेश्चन एक और आया है, मनी का कोई ऐसा टेस्ट लीजिए जिसमें एनुटी का ज़्यादा क्वेश्चन हो। अच्छा जी बेटा देखो, टेस्ट का मतलब ये होता है, मैंने आपको टेस्ट दे दिया, दो ही क्वेश्चन हो, चार ही क्वेश्चन हो, उस चार क्वेश्चन के लिए आप पूरी चैप्टर बनाते हैं, तो ये होता है प्रैक्टिस।
चार क्वेश्चन कितना कभी कभी आता है पेपर में, उससे क्वेश्चन आता ही नहीं है, लेकिन पूरी चैप्टर पढ़ते हैं ना, क्योंकि आपको टारगेट दिया हुआ है टेस्ट का, रे-, अ, अ, क्या कहते हैं, टेस्ट के लिए आपको टाइम दिया हुआ है कि भाई ये टेस्ट देना है, और उस टाइम के पीछे आपको पूरी क्वेश्चन को करनी होती है, ठीक। तो इसलिए मैं बोलता हूँ, ठीक है, हाँ जी, तो इसलिए है आप करो, तैयारी करो और अच्छा से तैयारी करो। टाइम वैल्यू ऑफ मनी का तो ये तो बता दिया। अर्णव शंकर का एक सवाल और है, 15.3 क्वेश्चन नंबर 22, 15.3 क्वेश्चन नंबर 22, ये क्वेश्चन आया अर्णव शंकर का। अर्णव शंकर बच्चा एक बात जरा सुनो, और मैं सभी बच्चों को ये बात बोलूँगा, जिन बच्चों ने हमारे pen drive Google drive purchase कर रखे हैं, बच्चे आराम से मत बैठिए, पढ़िए पढ़िए पढ़िए, और सिर्फ बोलूँगा जम के क्लास देखिए। अब हमारी, हमारी क्लास लंबी क्लास नहीं है, दो घंटे मैक्सिमम दो घंटे की एक क्लास होती है, दो घंटे पौने दो घंटे डेढ़ घंटे और दो घंटे के अंदर क्लास कंप्लीट हो जाती है। तो आपको बहुत देर तक है तो रुकना नहीं पड़ेगा, एक लेक्चर एक बार में आप ढंग से पढ़ जाइए, पूरे चैप्टर को ढंग से लेक्चर देख लीजिएगा। मैं आपको कहता हूँ कि आपको हर तरह से पूरी तरह से समझ आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, कोई भी दिक्कत होगा नहीं, ठीक। और दिक्कत अगर होती है, मैथमेटिक्स पेपर है, दिक्कत होती है तो हम डाउट्स के लिए आपके सामने आते हैं ना, ठीक। तो ये मैं आपके पास ज़रूरत होता है व्हाट्सएप पर बताने लायक तो व्हाट्सएप पर बताता हूँ, ठीक है, हाँ जी। तो बच्चे एक बात जरा सुनो, बस आप लेक्चर ढंग से देखें, जितना जल्दी देखकर कंप्लीट करेंगे रिवीजन के लिए टाइम आपको उतना ही मिलेगा। अब आपके पास समय नहीं है, नहीं है, नहीं है। मार्च लगभग आधा बीत गया, अप्रैल और मई आपके पास ढाई महीना टाइम बचा है, जून में तेईस दिन टाइम बचा है, वह तो आपके रिवीजन में ही बीत जाएगा, ठीक है, टेस्ट वगैरह में बीत जाएगा। तो आप क्या करेंगे, हम जो टेस्ट शुरू कर देंगे करीब करीब मई में शुरू कर देंगे, आठ दस मई से हम टेस्ट शुरू कर देंगे, आठ दस मई से हम टेस्ट शुरू कर देंगे और बेटा बिग टेस्ट शुरू करेंगे जिसमें हर सब्जेक्ट होंगे और, अ, क्या कहते हैं पूरे सिलेबस को कवर करेंगे, डिवाइड डिवाइड करके। साइकोलॉजिकली अपनी एक्सपीरियंस इतनी है, तुम्हारी जितनी एज है उससे कहीं ज़्यादा मेरी एक्सपीरियंस है, तो इतनी एक्सपीरियंस है कि काम कैसे करना है, ठीक है, आपके रिजल्ट कितना अच्छा आ सकता है, ये मैं आपको इसलिए बताता हूँ।
ठीक है, हाँ जी, तो ये है मैं बता रहा हूँ, उस पर जरा पूरा ध्यान दीजिएगा, पूरा का पूरा ध्यान दीजिए। अब आपके पास समय नहीं है, आप जम के पढ़ें, ठीक, हाँ जी, जमकर पढ़ें, लेक्चर देखना है लेक्चर देखें, और उसके बाद, और उसके बाद प्रैक्टिस भी करें। समय ढाई महीना बचा है और वो ढाई महीना ऐसे बीत जाएगा, ऐसे बीत जाएगा, पता भी नहीं चलेगा कब गया। और इसी में ये मौसम है शादी विवाह वाला, बेटे किसी न किसी को जाना पड़ जाता है, वहाँ पर आप डिस्टर्ब हो सकते हैं। तो डिस्टर्ब हो सकते हैं तो सारा कुछ प्लानिंग करके अपनी तैयारी जारी रखें, लेट ना करें, ठीक, हाँ जी, ठीक है बच्चे, हाँ जी। एंड्रोमुखो ये गेम सर आईसीआई के मटेरियल स्ट्रिक्टली फॉलो करना है क्या सर? बच्चे देखो CA FOUNDATION के, देखो हम पेपर किसका देने जा रहे हैं, तो हम दे-, पेपर देने जा रहे हैं सीए, सीए का, CA FOUNDATION का। तो हमें CA FOUNDATION के स्टडी मैट को ही तो फॉलो करनी चाहिए, तो आप उसको फॉलो करिए। लेकिन ये मत समझना कि सारा क्वेश्चन उसी से आ जाएगा, क्वेश्चन बदल कर आता है, बट आपका सिलेबस पूरा हंड्रेड परसेंट उसी को फॉलो करनी है, ठीक है, पैटर्न उसी को फॉलो करनी है। मैं एक अर्णव का सवाल बता दूं, फिर मैं आपसे विदा ले लूँगा जी आज के लिए, ठीक है। लास्ट में मैं ये बोलूँगा, जो भी बच्चे हैं लाइक सब्सक्राइब वगैरह करते रहना बच्चे, है ना। ये पंद्रह पॉइंट तीन क्वेश्चन नंबर बाईस, पंद्रह पॉइंट तीन क्वेश्चन नंबर है twenty two, twenty two number question है बच्चे। बच्चे इस क्वेश्चन के लिए, हेलो, इस क्वेश्चन के लिए, इस क्वेश्चन के लिए सबसे पहला काम करिए, आप रेशनलाइज करिए। इस क्वेश्चन को आप पहले रेशनलाइज करिए। रेशनलाइज कर देंगे तो three x three x cancel हो जाएगा, डिनोमिनेटर में एक्स नहीं रहेगा। उसके बाद इंटीग्रेट कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद इंटीग्रेट कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना जी बच्चे। ये जरा देखिएगा, हेलो, ठीक है। हाँ बच्चे, जैन वाले स्टूडेंट का रिजल्ट कब आएगा? आप CA FOUNDATION के साइट पर देखो ना, कब बता रहा है, बोलो। CA FOUNDATION के साइट पर देखिए कि कब बता रहा है, ठीक है। हाँ जी, क्योंकि हम तो बोल नहीं सकते ना कुछ भी, क्योंकि निर्णय तो CA FOUNDATION का है, बट, बट जल्दी रिजल्ट आ जाना चाहिए, ज़्यादा लेट अब नहीं होना चाहिए, ठीक है। रिजल्ट अब है कि एक आध सप्ताह के अंदर आ जाना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा बीस और तीस के बीच में, मार्च में ही आ जाएगा रिजल्ट, ठीक है। हाँ, ये उम्मीद करते हैं हम लोग।
रेशनलाइज करोगे three x plus four plus root over three x plus one divided by root over three x plus four plus root over three x plus one, ये डी एक्स है तो डी एक्स। ठीक बच्चे, ऊपर में क्या आ गया, three x plus four plus root over three x plus one, a minus b into a plus b, this square minus this square, तो इसका स्क्वायर करोगे तो थ्री एक्स प्लस फोर होगा, माइनस इसका स्क्वायर करोगे तो थ्री एक्स प्लस वन होगा, डी एक्स है तो डी एक्स। अब बच्चे एक बात जरा सुनोगे, it can be written as three x plus four whole का power one by two plus ये three x plus one whole का power one by two divided by ये three x three x cancel, four minus one तो हो गया थ्री, हो गया डी एक्स है तो डी एक्स। ये बच्चे वन बाई थ्री को बाहर करिए, ये थ्री एक्स प्लस फोर है तो इसके पावर में वन प्लस करोगे तो it will become three by two. ठीक है, अब इसी थ्री बाई टू से डिवाइड करना होगा, लेकिन एक काम, एक्स की मल्टीपल क्या है थ्री, तो थ्री से डिवाइड करोगे, फिर प्लस ये three x plus one whole का पावर है वन बाई टू, इस पे वन प्लस करोगे तो थ्री बाई टू हो जाएगा, तो ये जो पावर है वही थ्री बाई टू पावर यहाँ आएगा। एक्स की मल्टीपल थ्री है तो थ्री कर देंगे, ये पूरी इंटीग्रेशन हो गया प्लस इंटीग्रेशन कांस्टेंट। बेटा इसी को सिंप्लीफाई कर लो, that will be the answer. आप कर लोगे तो जो आएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। ये टू ऊपर चला जाएगा, थ्री इंटू थ्री नाइन नीचे आ जाएगा। ठीक है, हाँ, तो आप एक काम खुद कर लीजिए। ठीक है, ये हो गया वन बाई थ्री, ये हो गया two upon nine, three x plus four whole का power three by two plus ये हो गया four two upon nine, three x plus one whole का power three by two plus c. ये two by nine, two by nine common, तो two into one three, two हो गया, three into nine twenty seven, यहाँ पर बच गया three x plus four raise to the power three by two plus three x plus one raise to the power three by two plus c, where c is equal to integration constant. तो ये आपका आंसर हो गया। Answer is option B is the correct answer, option B is the correct answer. ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, ये हो गया जी आपका आंसर। ठीक है, चलो जी, थैंक यू सो मच, आप सभी हमारे साथ जुड़े, धन्यवाद। और फिर हम कब मिले जी आपसे जल्दी से, अब फिर डाउट्स बताऊंगा और उसके बाद टेस्ट लूंगा। टेस्ट के लिए कौन सा टॉपिक दे दूं, टेस्ट के लिए टॉपिक, टेस्ट के लिए टॉपिक कि और भी बच्चे जो नए जुड़े हैं वो उसको भी हम जोड़ ले।
ठीक है, कनेक्ट कर ले उन बच्चों को भी। तो जरा देखिएगा जी, सेट फंक्शन एंड रिलेशन का टेस्ट होना बाकी है। सेट्स फंक्शन एंड रिलेशन का टेस्ट की तैयारी कर लीजिए। क्लियर? अगले वीक में इसका टेस्ट लेंगे और पीछे से एक टेस्ट ले लेंगे हम ratio proportion, indices and log का। ये तीनों चैप्टर मिलाकर एक टेस्ट लेंगे और एक कमिंग वीक में लेंगे। ठीक, अब जरा देखोगे रेशियो प्रोपोर्शन, इंडिसेस और उसके बाद लॉगरिथम, तीनों चैप्टर मिलाकर हम एक टेस्ट लेंगे। ठीक, और सेट फंक्शन एंड रिलेशन इसकी भी हम टेस्ट लेंगे जी, इसकी भी टेस्ट लेंगे। और सेट फंक्शन रिलेशन का टेस्ट जो होगा वह कमिंग वीक जो है, कमिंग वीक, इस वीक में हो सकता है फ्राइडे सैटरडे में होगा। ठीक है, और लॉग मतलब ratio proportion, indices and logarithm, इसकी भी टेस्ट फ्राइडे सैटरडे में ही होगा। डाउट्स के लिए मैं आपसे फिर आ रहा हूँ, हो सकता है ट्यूसडे को आ जाऊँ, हो सकता है वेडनेसडे को या थर्सडे को आ जाऊँ, दो दिन आपसे डाउट्स के लिए सामने आने वाला हूँ। ठीक है, वो मैसेज मैं आपके पास भेजूंगा और उस तरह से आप हमारे से कनेक्ट हो जाना। ठीक है, चले जी, अब एक बार बाय बाय कर दो, एक बार बाय बाय कर दो जी। थैंक यू सो मच, ठीक, हमारे से जुड़ने के लिए और हमें सपोर्ट करने के लिए जी, थैंक यू सो मच। ठीक है, हाँ जी, ठीक, चलिए जी, बाय बाय बाय। फटाफट लाइक सब्सक्राइब कर दो। Okay, bye bye.